Hello hello, hi hi Renu, hi Harshita, hi Shruti, hi Akshat, hi Prachi, hi Yuvraj, hi Oshika, hi Pranav, hi Akshat, hi Ishu, hi Rashmi, hi Kasak, hi Willy, hi Tisha, hi Swati, hi Nehu, hi Abhishek, hi Ishu, कैसे हो शानूर? अच्छा Fardeen, hi Fardeen, hi Vicky, hi Abhishek, hi Udit, hi Factophile, hi Sachin, hi Kumud, hi Renu, hi Chiranjeet, Radhe Radhe, hi Deep, कैसे हो इशू, क्या हाल है? अभिषेक क्या हाल है? हेलो जी, hello, hi, hi Tripti, hi H R, hi Anusaya, how are you, hi Priyanshu, कैसे हो Shanoor, how are you, hi Rishabh, कैसे हो Sachin, hi Samyukta, hi Abhishek, hi Rakhi, what's up, क्या हाल है? ओके, हाँ जी, ऑल राइट। सो अभी आज अ, मैंने आपको संडे को हम लोग लाइव आए थे और उसमें मैंने आपको बताया था कि यार रीडिंग कॉम्प्रहेंशन क्यों बहुत सारे बच्चों के लिए टफ हो सकता है। तो रीडिंग कॉम्प्रहेंशन क्यों एक ऐसा पार्ट हो सकता है, एक ऐसा सेक्शन हो सकता है आपके पेपर का जिसके अंदर आपको you know थोड़ा एक टफ टाइम लगेगा। ठीक है, हमने ये भी डिसाइड किया था कि अगर हम लोगों को रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में 22 आउट ऑफ 22 चाहिए तो कौन-कौन सी चीज़ों को हमें ध्यान में रखना चाहिए और हमारी क्या अप्रोच होनी चाहिए अगर हम लोगों को आ, दोनों तरीके के क्वेश्चन, चाहे वो हमारे डिस्क्रिप्टिव वाले क्वेश्चन हो या फिर हमारे फैक्चुअल क्वेश्चन हो, वो सही करने हैं। तो आज के इस क्लास से हम एक इस सीरीज का शुरुआत करने वाले हैं जिसके अंदर हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन यहाँ पर सॉल्व कर रहे होंगे। एक क्वेश्चन एक दिन करेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, फटाफट से क्वेश्चन करेंगे, फटाफट से एक क्वेश्चन आपके पास होमवर्क में आ जाएगा। कहाँ पे आएगा ये होमवर्क वाला क्वेश्चन? ये होमवर्क वाला क्वेश्चन आपको मिल जाएगा लर्न विद शिप्रा पे, ये वाला होमवर्क वाला क्वेश्चन मिल जाएगा आपको अड्डा के टेलीग्राम पे या फिर मेरी कम्युनिटी पे। ये तीनों जगह पे आपको ये होमवर्क वाला क्वेश्चन मिलेगा, तुरंत से वो क्वेश्चन कर लीजिएगा, बात खत्म। ठीक है, तो आज का हमारा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का टास्क हो जाएगा खत्म। ठीक है, अब मैं बिना किसी डीले के आगे बढ़ती हूँ। चलिए फटाफट से सामने देखिए, आपके सामने सेक्शन ए है रीडिंग स्किल्स। आपको यहाँ पे एक पैसेज दिख रहा है जिसको अगर आप ठीक है थोड़ा सा स्किम करके देखेंगे तो आपको रियलाइज होगा इसके अंदर फैक्ट्स बड़े कम हैं। ठीक है, फैक्ट्स कम है, इसके अंदर डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्टिव पैसेज का अप्रोच पिछले क्लास के अंदर बताया था, वही चीज हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। डिस्क्रिप्टिव पैसेज का अप्रोच क्या होता है, हम लोगों को सिर्फ स्टार्टिंग के कुछ लाइन या हो सकता है एक पूरा पैराग्राफ और लास्ट का एक पैराग्राफ पढ़ लेना है। ठीक है, क्योंकि ये स्टार्टिंग का और लास्ट का जो पैराग्राफ हम पढ़ने वाले हैं ये हमारी मदद करने वाले हैं थीम को लोकेट करने के लिए, जो ही हमारे आंसर में हमारे लिए काम आएगा डिस्क्रिप्टिव पैसेज में। चलिए जल्दी से रीड कर लीजिए। सामने आपकी एक पैसेज है, पैसेज में फर्स्ट वाला पार्ट रीड कीजिए, did you know that there is a fibre से। मैं रीड करूं साथ साथ?
मैं रीड करती हूँ जी, बिल्कुल पॉसिबल है, अभी भी पढ़ रहे हैं इंग्लिश में, अभी भी ध्यान दे रहे हैं तो आप 80 आउट ऑफ 80 लेकर आ सकते हैं, इट्स नॉट डिफिकल्ट। हाँ जी, did you know that there is a fiber that is as flexible and lightweight as nylon, yet 5 times stronger than steel? Did you know that this fiber is resistant to temperatures higher than 500 degrees Fahrenheit? Did you know that a woman invented this fiber? This miraculous fabric, uh, is called Kevlar and it is used to make everything from body armor to musical instruments. The year was 1964. There was gasoline shortages due to conflict in Middle East. A Polish-American chemist named Stephanie Louis Kwolek was working for DuPont, an American chemical company, and she and her group were trying to make a lightweight yet durable fiber to be used in tires. So आप देख रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा हमें इंट्रोडक्शन वाला पैराग्राफ जो है, थोड़ा सा हमें इंट्रोडक्शन वाला पैराग्राफ पढ़कर ये अंदाजा लग गया है कि ये पैराग्राफ किस बारे में होने वाला है। So this paragraph is going to be about a flexible yet lightweight fabric, ठीक है, जो फैब्रिक का नाम है केवलर, ठीक है, इसके बारे में होने वाला है। अब इसका डिस्क्रिप्शन हमें मिलेगा, कैसे इन्वेंट हुआ, क्या हुआ क्या नहीं, यही दिया हुआ होगा। अब अगर हम लोग यहाँ पे इसका लास्ट वाला पैराग्राफ पढ़ लें तो हमें आइडिया लग जाएगा कि आखिरकार इसमें क्या कंक्लूड किया ऑथर ने, जिससे हम क्वेश्चन कर पाएंगे। थोड़ा जल्दी करेंगे, फटाफट से यहाँ पे देखेंगे, रीड करेंगे। Richard Armellino, uh, created the first Kevlar bu-, bulletproof vest in 1975. It contained 15 layers of Kevlar, which could stop handgun and shotgun bullets. The vest also had a steel plate over the heart, which made the vest strong enough to stop rifle rounds. Vests like Armellino's were quickly picked up by police forces, and it is estimated that by 1990, half of all police officers in America wore bulletproof vests daily. So हमने देखा किस तरीके से हमने आ, इसकी स्टार्टिंग के अंदर देखा था कि कैसे आ, हम लोगों के लिए आ, यहाँ पे एक मतलब आ, ये एक बहुत ही ऐसा अलग सा फा-, फाइबर जो है, एक अलग सा फैब्रिक जो है वो एक लेडी ने डिस्कवर किया, और कैसे वो डिस्कवर हुआ वो हमने फर्स्ट पैराग्राफ में देखा। कंक्लूजन ये है कि वो इतना स्ट्रॉन्ग था कि उसे फाइनली यूज किया जा रहा है पुलिस के लिए भी, ठीक है, ऑफिसर्स के लिए यूज किया जा रहा है उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए। तो हम यहाँ तक पहुंचे हैं। अब हमें पता चल गया है कि पूरे के पूरे पैराग्राफ में केवलर को छोड़ के और कुछ भी नहीं है। तो चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं। Adiya, hi, hello hello. Okay, first question देख लीजिए। क्वेश्चन आ गया है based on the passage above. Question number A, select the option that best classifies Clovic's emotion upon realizing that it was worth convincing the technician. अब बच्चों जब ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी भी आपके सामने एक क्वेश्चन हो, इस क्वेश्चन को करने का सबसे बड़ा तरीका होता है, बाय द वे ये प्रॉपर नाउन है, इसका प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट लैंग्वेज है तो डिफरेंट हो सकता है।
अब आपको यहाँ पर पता चल गया है कि आपको बताना क्या है, आपको बताना है कि भाई इनके इमोशन कैसे थे जब उन्होंने रियलाइज किया that it was worth convincing the technician. It was worth convincing the technician हमारा लीड फ्रेज है। क्या है? लीड फ्रेज। लीड फ्रेज है तो जल्दी से एक बार पैसेज के अंदर चले जाएँगे और पैसेज में जाकर ढूंढेंगे इसको तो पता चल जाएगा कि ये कैसा फील कर रहे थे उस टाइम पे। चलिए पैसेज में चलते हैं। ऑलराइट, हमारे पास में आंसर्स भी यहाँ पर आते जा रहे हैं, आपके सामने है। आपको टेक्नीशियंस के साथ में कन्विंसिंग ये वाला लीड फ्रेज ढूंढना था, ये लीड फ्रेज यहाँ पे है। अब मुझे मेरा आंसर यहीं पर मिलेगा। अब मेरे को अगर एकदम करेक्ट आंसर पे लैंड करना है तो एमसीक्यू में मैं एलिमिनेशन टेक्निक लगाऊँगी। मेरे पास जो ऑप्शंस गिवन है उनमें से मैं उन ऑप्शंस को कट करती जाऊँगी जो इसका आंसर नहीं हो सकता है। ठीक है, तो मैं देखूँगी कि कौन सा इसका आंसर नहीं हो सकता है। लेथार्जिक, लेथार्जिक का मतलब होता है लेजी, ये तो नहीं हो सकता है। डिसइंटरेस्टेड का मतलब होता है कि जिसमें ज्यादा हम हम लोगों की दिलचस्पी नहीं है, ये भी नहीं हो सकता है। क्यूरियस का मतलब हो सकता है उत्सुक, किसी चीज को लेकर जिज्ञासा होना, ये भी नहीं हो सकता है क्योंकि पैराग्राफ के अंदर हमें महसूस हो रहा है कि वो खुश है इस चीज को लेके, happy. A should be the correct answer. सारे बच्चों का एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट आंसर आया। कल्पना का एकदम करेक्ट आंसर है, इंस्टा का, संयुक्ता का करेक्ट आंसर है, रश्मि का, सुरेंद्र, दिशांत एकदम करेक्ट आंसर है। Very good Mahvish, Krishna, all right Rashmi, all right, all right, all right. चलिए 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 आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number B. What is the significance of Kevlar as mentioned in the passage? A, it is a fabric used in fashion industry. B, it is resistant to high temperatures. C, it is a durable and strong fabric. D, it is used to make musical instruments. ये तो अभी हम पढ़ के आए हैं, ये तो हमने पढ़ा है, इसके लिए पैसेज में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक बार जल्दी से बता देंगे, इसमें पैसेज में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ा जल्दी, थोड़ा जल्दी मुझे बताएँगे कि इसका जो सिग्निफिकेंस है, इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो क्या हो सकती है। It is a fabric used in fashion industry, it is resistant to high temperature, it is durable and strong fabric, it is used to make musical instrument. एक सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस बतानी है, importance, importance. And we have Shlok, Pranav, Swati, नहीं नहीं स्वाति, तिशा, तिशा ने एकदम करेक्ट आंसर दिया है। वी हैव पिया, ओके ओके, अक्षित ने एकदम करेक्ट आंसर दिया, कृति का भी एकदम करेक्ट आंसर है, रेनू एकदम correct answer, very good. Alright, absolutely correct answer इसका सी होना चाहिए, C should be the correct answer. It is a durable and strong fabric. हमने स्टार्टिंग से इसको देखा है कि कितना ज्यादा ड्यूरेबल और स्ट्रॉन्ग फैब्रिक है, ठीक है। एक तो बहुत ही फ्लेक्सिबल है, बहुत, अ, लंबे टाइम तक चलाया जा सकता है और इतना स्ट्रॉन्ग है कि स्टील से भी ज्यादा ताकतवर है ये। ऑलराइट, हमने ये देखा। चलो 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 फटाफट से आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सी पे। क्वेश्चन नंबर सी कहता है share evidence from the text in about 40 words to support the view that the writer's writing style is narrative and informative. अब बच्चों इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं, ये वाले क्वेश्चन आपके, ये आपके एमसीक्यू वाले क्वेश्चन नहीं है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। आपके पेपर के अंदर सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। ये वो क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको 40 शब्दों के अंदर लिखना रहेगा। इस क्वेश्चन में आपको बड़ा ध्यान रखना है, आपको कोशिश करनी है कि आप एक्चुअली वो पॉइंट्स मेंशन कर पाओ जो क्वेश्चन कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये बताया जाना है, आपको ये बताना है कि राइटर की जो राइटिंग स्टाइल है वो नैरेटिव है, पता है ऑलरेडी, आपको एविडेंस शेयर करना है, आपको ये चीज प्रूव करनी है, ऐसे सबूत देने हैं जिनसे ये पता चल सके कि राइटर की जो राइटिंग स्टाइल है वो नैरेटिव और इंफॉर्मेटिव है, कि वो लोग वो एकदम स्टोरी की तरह चीजों को बता रहे हैं और इसके साथ-साथ उन्होंने इंफॉर्मेशन भी हमारे साथ में शेयर की है, ठीक है, ठीक है। तो अब एक बार मेरे को इसके एविडेंसेस टेक्स्ट से उठाने पड़ेंगे, चलिए देख लेते हैं एक बार। यार एक बात बताओ, यहाँ पे हम लोगों को, यहाँ पे हमारे जो राइटर है, हम लोगों को क्या कर रहे हैं, हम लोगों को बता रहे हैं कि ये जो फैब्रिक है फ्लेक्सिबल है, लाइट वेट है, ठीक है। इसके बाद में उन्होंने हमें बताया कि भाई ये किस काम आ रहा है, हमें पता चल रहा है कि यार इसका यूजुअली इस्तेमाल इन्होंने कहाँ पर किया है। सबसे पहले तो ये मिराकुलस है ये बता दिया। इसके बाद में आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि किस तरीके से उन्होंने कन्विंस किया। ये कन्विंस करने वाली चीज़ जो है वो एकदम स्टोरी लग रही है। इसके बाद में हम लोगों ने यहाँ पर देखा है कि ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के काम आएगा। हमने ये देखा है कि इसके अंदर एबिलिटी है बुलेट्स को रोक देने की, ठीक है। तो ये सारी बातें जो है बुलेट्स को रोक देने की, ये जो कन्विंसिंग के अंदर उन्होंने स्टोरी बताई है, फिर इधर इधर हम लोग देख रहे हैं किस तरीके से हमारे साथ में शेयर कर रहे हैं कि कितना फ्लेक्सिबल है, कितना लाइट वेट है, ये कितने फ़ारेनहाइट यू नो झेल सकता है, स्टील से भी ज्यादा ताकतवर है, आप इसे कुछ भी बना सकते हो, बॉडी आर्मर से लेकर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स तक। ये सारी की सारी चीजें क्या है, ये इन्फॉर्मेशन ही तो है। हम लोगों को एकदम एक स्टोरी के फॉर्म में इतनी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर राइटर ने दे दी है, तो हम समझ गए हैं कि राइटर की जो स्टाइल है उस स्टाइल के अंदर स्टोरी भी हमें नजर में आ रही है, मतलब नरेशन भी नजर में आ रहा है और at the same time information भी है, ठीक है। तो अगर इसका आंसर नोट डाउन करना है तो इसका आंसर कैसे लिखेंगे हम लोग, इसका आंसर लिखेंगे, देखो लिख लो, the evidence from the text, note down कर लो, the evidence from the text.
हाँ जी, that supports, that supports the view that, the view that the writer's writing style is narrative and informative. इसको आंसर को करने का सबसे बढ़िया तरीका होता है कि इसका इंट्रोडक्शन पहले क्वेश्चन से उठाने का, तो हम क्वेश्चन से ही उठा रहे हैं इसको। That the writer's writing style is narrative and informative is that, 40 शब्दों में लिखना है ना, तो is that it provides factual information, it provides factual information. हमने खुद ही देखा कितनी सारी इंफॉर्मेशन हमें पता चल गई है, वर्ड लिमिट है हमारे पास 40 शब्दों की, है ना, तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया, उसके बाद में बताया ये क्या प्रोवाइड कर रहा है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन। अभी देखी थी इन्फॉर्मेशन, हमें डिग्रीज पता है, हमें पता है इसकी ड्यूरेबिलिटी कैसी है, हमें पता है इसकी किसका इस्तेमाल किया जाता है। तो हम लिखेंगे इसने क्या किया है, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है। किसके बारे में factual information? About Kevlar's properties, Kevlar's properties, Kevlar apostrophe S properties, इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में पता चला है, यूसेज के बारे में पता चला है, तो कॉमा लगा के यूसेज लिख दीजिए। Properties, usage, significance, significance, full stop. अब इसके अंदर आप एग्जैक्ट अगर कोई भी लाइन कोट करना चाहते हैं ना, तो फॉर इंस्टेंस डाल दीजिए, और फॉर इंस्टेंस डाल के कोई भी लाइन उठा लीजिएगा, जो भी मैंने अंडरलाइन किया उसमें से कुछ भी उठा लीजिए, ये सब कुछ प्रूव ही कर रहा है। अब चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर डी कहता है complete the sentence appropriately with the characteristic और its description. Based on the information given in the excerpt, one can infer that about the versatility of Kevlar that. आपको सेंटेंस को एक, आपको सेंटेंस को कंप्लीट कर लेना है, और सेंटेंस ये है कि based on the information given in the excerpt, आपको जो अभी एक एक्सर्प्ट, एक पैसेज दिया है, उसमें लिखी गई इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग वन कैन इन्फर, इन्फर का मतलब होता है ड्रॉ करना, मीनिंग ड्रॉ करना, तो one can infer about the versatility. Versatility का मतलब होता है कोई एक चीज जो बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबल हो, जो जैसे जिस भी, अ, चीज में हम ढालेंगे ढल जाएगी। ऑफ केवलर दैट, हम क्या इसके, अ, कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, दैट, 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 दैट। अभी वर्सेटैलिटी के बारे में बताया था, दैट भाई इसका मतलब तो यही हो गया ना कि ये इतना वर्सेटाइल है, तो इसका मतलब ये हो गया कि इसे अलग-अलग तरीके से यूज किया जा सकता है। तो दैट के आगे हम क्या लिख सकते हैं कि भाई इसको अलग-अलग तरीके से यूज किया जा सकता है, दैट it can be used that it can be used in different ways. हम कह सकते हैं अलग-अलग तरीके से इसे यूज किया जा सकता है। आप म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बना लीजिए, बॉडी आर्मर बना लीजिए, आपकी मर्जी, आप टायर बनाना टायर बना लीजिए। ऑल राइट, नेक्स्ट देखिए एमसीक्यू है, Kevlar is a remarkable fabric, choose the word that can substitute the underlined word. Underline word है रिमार्केबल। केवलर एक रिमार्केबल फैब्रिक है, आपको बताना है वर्ड रिमार्केबल को मैं कौन से वर्ड के साथ सब्स्टिट्यूट कर सकती हूँ। लो क्लास, वंडरफुल, चीप या स्ट्रॉन्ग। वर्ड रिमार्केबल का बेसिकली आपको यहाँ पर मेरे साथ में सिनोनिम शेयर करना है। क्या लगता है रिमार्केबल क्या हो सकता है? लो क्लास, वंडरफुल, चीप या स्ट्रॉन्ग? क्या लगता है, क्या लगता है? रिमार्केबल। डी बोल रहे हैं बच्चे, बी बोल रहे हैं, कुछ सी भी बोल रहे हैं। अब मेरे को लग रहा है वंडरफुल आ रहा है, wonderful wonderful wonderful. Remarkable, remarkable का मतलब ऐसा होता है, कभी-कभी हम किसी चीज के लिए बोलते हैं ना, किसी की तारीफ करते हैं तो एक पॉजिटिव कोनोटेशन के साथ में बोलते हैं यार इसका तो कोई जवाब ही नहीं है, है ना, तो दैट इज रिमार्केबल। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं किस तरीके से केवलर एक रिमार्केबल फैब्रिक है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे, इसके बहुत सारे एप्लीकेशन है, बहुत सारे एप्लीकेशन है। तो ऐसे में हम इसको क्या बोल सकते हैं? वंडरफुल बोलेंगे ना मेरी जान, वंडरफुल बोलेंगे। ऊपर नीचे हो गया बीसी पर, ये, ये रहा wonderful. Wonderful should be the correct answer. ये बी नीचे आ गया, सी ऊपर चला गया, तो wonderful should be the correct answer. Remarkable को अगर कोई वर्ड सब्स्टिट्यूट कर सकता है तो वंडरफुल कर सकता है। लो क्लास और चीप ये दोनों ही सस्ती चीजों के बारे में, सस्ती चीजों को बताते हैं जो रिमार्केबल के साथ नहीं जाता। और स्ट्रॉन्ग का मतलब होता है मजबूत, तो स्ट्रॉन्ग किसी एक पर्टिकुलर चीज में जा रहा है, जबकि रिमार्केबल का मतलब है जिसका कोई जवाब ही नहीं है, कोई जवाब नहीं है, है ना। तो इसीलिए, अ, remarkable is the correct, uh, remarkable का wonderful is the correct answer. Next पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एफ क्या कहता है? Explain in about 40 words why the invention of Kevlar is considered ground breaking. अब बच्चों इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करेंगे? अंडरलाइन कर रहे हैं इन्वेंशन ऑफ केवलर, एक तो मेरा ये लीड, अ, फ्रेज हो गया, इसके बाद में ग्राउंड ब्रेकिंग मेरा लीड फ्रेज हो गया। अब मेरा काम क्या रहेगा? मेरा काम रहेगा कि मेरे को पैसेज में जाकर ये ढूँढने हैं। मैं पैसेज में जाकर ये ढूंढूँगी, मेरे को पैसेज में ये मिल जाएगा, मेरा आंसर वहीं पे होगा। ये लो आपके लिए ये रहा पूरा पैसेज। कहीं पर भी इसकी इन्वेंशन के बारे में कुछ भी लिखा है वही मेरे लीड वर्ड्स हैं।
वहीं पे मेरे को मेरा आंसर मिल जाएगा। अब एक बार जरा इधर देख लेना। हाँ जी, एक बार इधर देख लेना। Kevlar is a remarkable fabric known for its strength and durability. Since its invention, it has found its way into a wide variety of products. Kevlar is used in uh, sporting equipments like bike tires, bowstrings, tennis rackets. It is used in musical instruments like drum heads, reeds, speaker cones. It is also used in protective gears like motorcycle safety jackets, gloves, shoes. However, Kevlar is best known for its ability to stop bullets. अब आप इमेजिन करो यहाँ पर ऑलरेडी ये चीज बताई हुई है। मेरे से क्वेश्चन में क्या पूछा है कि मुझे ये बता दो कि केवलर का जो इन्वेंशन है वो एकदम धमाकेदार क्यों है। तो सबसे बड़ा रीजन ही यहाँ पर ये लिखा हुआ है। देखो ना, आप इसकी स्ट्रेंथ और इसकी ड्यूरेबिलिटी के लिए इसे जानते हो। इसकी स्ट्रेंथ और इसकी ड्यूरेबिलिटी के लिए जब से इसका इन्वेंशन हुआ है इसको इसकी स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी के लिए जाना जाता है। इसके साथ में इसको इसके लिए जाना जाता है क्योंकि ये वाइड वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स के लिए यूज किया गया है। एग्जाम्पल लिख दीजिए। एग्जाम्पल ये है कि ये स्पोर्टिंग इक्विपमेंट्स के लिए यूज किया जा सकता है, ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए यूज किया जा सकता है, ये प्रोटेक्टिव गियर्स के लिए यूज किया जा सकता है। अब क्या होता है, इस तरीके का क्वेश्चन जब भी पूछा जाता है, अंशुमन इलेवेंथ करेंगे, डोंट वरी डोंट वरी। इस तरीके का क्वेश्चन जब पूछा जाता है ना तो आप पूरा का पूरा पैसेज उठाकर लिख देते हो, वहीं पे नंबर कटते हैं क्योंकि 40 वर्ड्स भी क्रॉस हो जाएंगे और टीचर को लगेगा आपने अपनी तरफ से कुछ किया ही नहीं। अब क्या है ना, स्पोर्टिंग इक्विपमेंट्स के आगे बाइक टायर्स, बोस्ट्रिंग्स ये लिखने की जरूरत नहीं है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के आगे ड्रम हेड्स लिखने की जरूरत नहीं है, मोटरसाइकिल सेफ्टी जैकेट्स लिखने की जरूरत नहीं है, केवल ये तीन चीजें लिख दिया, आपकी वर्ड लिमिट के अंदर अंदर आपका पूरा का पूरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, है ना। तो इतना ही आपने यहाँ पर लिख दिया है। क्यों, क्या, क्या लिखना है कि ये ग्राउंड ब्रेकिंग था क्योंकि Kevlar is known for its strength and durability, it has it has found its way into wide variety of product, it is used in sporting equipments comma musical instruments and protective gears, full stop. Done है? ऑल राइट, इस तरीके से हम आंसर करने वाले हैं, बड़ा ही आसान भाषा में, एकदम एकदम ऐसे करने की कोई जरूरत नहीं है कि यार मेरे को अपने आप को बढ़िया दिखाना है तो ऐसे लिखूं, कोई जरूरत नहीं है। सीधे सीधे काम हो रहा है तो सीधे सीधे करने का। ऑलराइट, नेक्स्ट देखो, in the line this miraculous fabric is called Kevlar and it is used to make everything from body armor to musical instrument. What does armor refer to? इस लाइन के अंदर जो ये लाइन लिखी हुई है, this is miraculous fabric and it is called Kevlar, it is used to make everything from body armor to musical instrument. Armor का क्या मतलब है?
अब ये जो वोकैबुलरी वाले क्वेश्चंस आते हैं ना, इसमें बहुत सारे बच्चे अटकते हैं। वोकैबुलरी वाले क्वेश्चंस में बहुत बार आपसे ऐसा वर्ड पूछा जाता है जिस वर्ड को आप बहुत अच्छे से जानते हो। ऐसा कोई वर्ड उठाकर नहीं पूछा जाएगा जो आपके लेवल का नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, अगर मान लो अगर आपसे कोई ऐसा वर्ड पूछ लिया गया जिसका मतलब आपको नहीं पता है, तो कोशिश करेंगे कि हम इसकी सेंटेंस से मीनिंग निकालें। यहाँ से लेकर दिस से लेकर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स तक अपनी भाषा के अंदर इस सेंटेंस को कन्वर्ट कर लीजिए, ट्रांसलेट कर लीजिए। अब जब आप इसे ट्रांसलेट करेंगे, आप समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ये बॉडी आर्मर, ये आर्मर हो क्या सकता है, ठीक है। इसके बाद में हम ये सोचेंगे कि आने वाले पैराग्राफ्स में भी कहीं ना कहीं इसका जिक्र किया गया है। आने वाले पैराग्राफ्स में जहां इसका जिक्र किया गया है वो प्रोटेक्टिव गियर्स की जैसे यूज किया गया है। तो हमें ये पता है कि ये बॉडी से रिलेटेड प्रोटेक्टिव गियर्स बना रहा है। पूरा पैसेज पढ़ लिया, ये पता चल गया कि बॉडी से रिलेटेड प्रोटेक्टिव गियर्स बना रहा है, तो इसका मतलब है ये आर्मर का मतलब उसी के आसपास है। तो आपको एग्जैक्ट मीनिंग बताने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पर लिख सकते हो कि यहाँ पर आर्मर का मतलब क्या है, प्रोटेक्टिव गियर्स। जैसे यहाँ पर मेरे बच्चे कुछ बुलेट प्रूफ जैकेट्स की बात कर रहे हैं, अब प्रोटेक्टिव सूट की बात कर रहे हैं, ठीक है, प्रोटेक्टिव क्लोथ्स की बात कर रहे हैं, वेस्ट की बात कर रहे हैं, है ना, वेपन की बात कर रहे हैं, वेपन नहीं होगा, ठीक है, ठीक है, है ना। तो यहाँ पे आपने ये सारे के सारे आंसर्स चल जाएंगे, ये बुलेट प्रूफ जैकेट्स चल जाएगा, सूट्स चल जाएगा, वेस्ट चल जाएगा, ये सारे के सारे आंसर चल जाएंगे। आपको इसके लिए कोई एक पर्टिकुलर आंसर लिखने की जरूरत नहीं है। आपको जो यहाँ पर मिल रहा है, आप प्रोटेक्टिव गियर भी लिख देंगे तो भी आपका काम चल जाएगा, प्रोटेक्टिव गियर से भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है, ऑल राइट। चलो आ जाओ नेक्स्ट देखो, question number eight, how does the following impact the reader's opinion about Clovic Kwolek? This solution was usually thrown away, but Kwolek convinced one of the technicians to help her test it. अब बच्चों यहाँ पर जब हम लोग ये सेंटेंस पढ़ते हैं, ये स्टेटमेंट पढ़ते हैं, हम जब ये स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि this solution was usually thrown away, but हमारी जो मेम साहब हैं उन्होंने कन्विंस कर लिया था टेक्नीशियंस को कि प्लीज आप मेरी मदद कीजिए इसे टेस्ट करने के लिए। तो ये स्टेटमेंट पढ़कर आपको क्या लगता है इनके बारे में, आपकी क्या ओपिनियन बनती है इनके बारे में? ये जो मैम है इनके बारे में आपकी क्या ओपिनियन बनती है कि ये किस प्रकार की हो, हो सकती हैं? बच्चों जब ऐसा होता है कि दुनिया आप पर भरोसा नहीं करती है और आप उसके बावजूद आपके दिमाग के अंदर जो आइडिया है उसको फॉलो करने निकल जाते हो, आपके अंदर इसके लिए एक क्वालिटी होती है जिसे कहते हैं परसीवरेंस।
आपके अंदर एक क्वालिटी होती है जिसमें आपको ऐसा फील होता है कि आपको हार नहीं माननी है। तो हम जब यहाँ पे क्वोलेक के बारे में ये पढ़ते हैं तो हमें रियलाइज होता है कि वो परजीवरेंट है, वो बहुत बहुत ही डिटर्मिन्ड नेचर की हैं, इनोवेटिव है, उन्हें पता है कि इससे कुछ ना कुछ वो नया बना सकती हैं। इसके साथ में उन्हें खुद भरोसा है कि जरूर इससे कुछ नया बनकर निकल कर आएगा। तो हमें यहाँ पे क्वोलेक के बारे में पता चलता है कि वो कितनी परसिस्टेंट है, इसके साथ में वो डिटर्मिन्ड है, और इसके एडिशन के अंदर हमें पता चलता है कि कैसे वो अपने सपनों के पीछे जाती है, जिस चीज पे वो भरोसा रखती है वो उसे फॉलो करती है। तो अगर हम इसको यहाँ पर फॉर्म करके लिखेंगे तो कैसे लिख सकते हैं? The given statement highlights Kwolek's persistence and unwavering determination. ठीक है, अनवेवरिंग डिटर्मिनेशन हमने बता दिया। इन क्या चीज में determination? Convincing the technicians, technicians को कन्विंस करने के अंदर उन्होंने डिटर्मिनेशन दिखाया है। It also shows her belief in in herself. ये ये भी शो करता है कि वो खुद में कितना भरोसा रखती थी, बिकॉज उन्होंने गिव अप नहीं किया। आ, लोग कह रहे होंगे ये क्या है, ये तो वेस्ट हो गया, इसमें से कुछ नहीं निकलेगा, ये कुछ नहीं बनाएगा, but she trusted herself. उन्होंने अपने गट्स को ट्रस्ट किया, अपने इंस्टिंक्ट को ट्रस्ट किया, and look what she created, है ना? ऑल राइट, आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। This is going to be the last question. Read the five headlines. A से ई तक रीड करिए। ए बोलता है द सक्सेस ऑफ केवलर, बी बोलता है क्वोलेक्स डिटर्मिनेशन, सी बोलता है the diverse application of Kevlar, D बोलता है वंडर मटेरियल, ई बोलता है fibre stronger than glass. Now identify the option that displays the headline, headline और headlines that does और do not correspond with occurrences in the passage. आपको मैंने पांच हेडलाइन दी है, आपने मेरे को ये बताना है कि इनमें से कौन सी हेडलाइन या हेडलाइंस ऐसी हैं जो पैसेज के साथ में नहीं जाती हैं। क्या सिर्फ ए है, बी, सी, डी है, या सिर्फ ई है, या ए और ई दोनों है? बता दीजिए इनमें से कौन सी हेडलाइन आपके पैसेज के साथ नहीं जाती हैं। Hi Adiya, hi, happiest birthday to you, may God bless you, I hope you are enjoying your birthday. Alright, जिन भी बच्चों ने सी एकदम करेक्ट आंसर दिया है, सी बोला है, उनका आंसर एकदम करेक्ट है। क्योंकि देखिए हमने जब पैसेज पढ़ा तो हमें पता चला है केवलर की सक्सेस के बारे में, एकदम एक्सीडेंटली बनाया गया था बट कितना सक्सेसफुल हो गया। हमने क्वोलेक के डिटर्मिनेशन के बारे में भी देखा, हार मान सकती थी पर हार नहीं मानी, उस सपने के पीछे गई और एक बहुत ही कमाल का इन्वेंशन कर दिया। पूरे चैप्टर, पूरे पैसेज में हम देख रहे हैं, देख रहे हैं कैसे केवलर का डाइवर्स एप्लीकेशन हमें दिख रहा है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से लेके सेफ्टी गैस तक सब जगह ये यूज किया जा सकता है। इसे वंडर मटेरियल कह सकते हैं क्योंकि बहुत ही फ्लेक्सिबल है, बहुत ही ड्यूरेबल है और स्टील से भी ज्यादा ताकतवर है। अब फाइबर स्ट्रॉन्गर देन ग्लास नहीं, ग्लास तो आपको पता है एकदम ब्रिटल नेचर का होता है, एकदम टूटने जैसा होता है, ग्लास नहीं, यहाँ पर होना चाहिए था स्टील। तो ये क्योंकि गलत है इस वजह से हमने इसको सी मार्क किया है। हमें बताना था कौन सा गलत है, ठीक है, कौन सा गलत है, कौन सा पैसेज के साथ नहीं जा रहा है, और इसी वजह से डज और डज नॉट जो है वो बताना था, तो कौन सा पैसेज के साथ नहीं जा रहा है, ई वाला नहीं जा रहा है, ठीक है, तो इसीलिए हमने सी पे टिक किया, ओनली ई। देख लो बच्चों, ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन में स्ट्रिक्टली आपके जो सैंपल पेपर है उसके अकॉर्डिंग बनाकर लाई थी, ठीक है। मैनिपुलेटिव नहीं हो सकता है क्योंकि मैनिपुलेटिव एक नेगेटिव कॉनोटेशन वाला वर्ड है, जबकि क्वेश्चन काफी पॉजिटिव है। तो आज का ये जो ये वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैं स्ट्रिक्टली आपके सैंपल पेपर के अकॉर्डिंग बनाकर लेकर आई थी। आई होप आज की ये जो क्लास है जिसमें आपने ये क्वेश्चन सॉल्व किया है, आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में थोड़ा सा जो कॉन्फिडेंस है वो ऊपर आया होगा। एंड डोंट वरी, हम जिस तरीके से ये क्लास लगाते जाएंगे आपका कॉन्फिडेंस जो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में और अच्छा होता रहेगा, आप और ज्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहे होंगे। अब मेरी बात सुनोगे, ये क्वेश्चन तो हमारा हो गया, ऐसा ही क्वेश्चन आपके सैंपल पेपर में था और ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन है जो मैं आपको आज होमवर्क दे दे रही हूँ, ठीक है, वर्ड फॉर्मेट के अंदर वो क्वेश्चन आपको लर्न विद शिप्रा पे मिल जाएगा, टेलीग्राम पे मिल जाएगा, अड्डा के जिसका लिंक नीचे है, और मेरे कम्युनिटी पे भी मिल जाएगा, ठीक है। आपने उस क्वेश्चन को कर लेना है ताकि से आज आपने जो थोड़ा आपके अंदर कॉन्फिडेंस आया रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को लेके, वो कॉन्फिडेंस इंटैक्ट रहे और आप आराम से वो क्वेश्चन के जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सको, है ना। और उसके बाद में हम लोग वापस मिलने वाले हैं। ये छोटा सा सेशन मैं आपके लिए इसीलिए लगा रही हूँ, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। हम वापस मिलने वाले हैं, फिर नया क्वेश्चन करेंगे, फिर थोड़ा कॉन्फिडेंस बूस्ट मिलेगा, फिर होमवर्क करेंगे। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में जब तक आप एग्जाम में बैठ रहे होंगे, मैं चाहती हूँ कि आप अच्छे नंबर ऑफ क्वेश्चंस करके जाएं, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करके जाते हो और ये छोटी-छोटी चीजें साथ में बैठकर सीख रहे होते हो तो आपके लिए एग्जाम में बैठकर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को पहले अटेम्प्ट करना बहुत आसान हो जाता है। अब यार आप लोग यहाँ पर आए हैं और आपने इतना बैठ के ये करके भी गए तो होमवर्क भी ज़रूर से कीजिएगा, ठीक है, और कल भी क्लास ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। मेरा आज का काम यहाँ पर ख़त्म हो गया, अब आपका काम बचा हुआ है, है ना, प्रैक्टिस करने का। मैं अब आपसे वापस कल मिलूंगी एक नए क्वेश्चन के साथ में, एक नया क्वेश्चन हम कर रहे होंगे। अगर आपको सेशन पसंद आया तो यार लाइक कर दो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, और ऐसा ही सेशन कल भी होगा तो कल भी ज्वाइन करना है आपको, है ना। तो सब्सक्राइब कर लो, अगर बाई चांस मिस विस हो जाए सेशन तो सब्सक्राइब कर लो, और हम कल मिलेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, डोंट वरी, सारी चीज़ें होंगी, आपको इंग्लिश के लिए पूरा तैयार करेंगे हम।
Okay okay, playlist section check कर लो, आपको राइटिंग सेक्शन, लिटरेचर सेक्शन, आपके पीवाईक्यू सब मिल जाएगा, सब है वहां पे, सब बनाया हुआ है। All right, bye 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 bye, take care, thank you so much for joining, bye bye, see you. अच्छा, don't forget to check out the links that are given in description box, they are very important. Okay, hi, very good evening, very good evening everyone. Hi Rihan, hi Riya, hi Mavish, hi Sania, hi Motivation, hi Pratiksha, hi Riya, hi AI, hi Adya, hi Shantanu, कैसे हो Gulshan, hi Kumud, hi Rajesh, hi Rashmi. No Apoorva, then you can, then you can simply practice on your own. Hi Rudra, hi Lucky, how are you? Hi Adya, hi Nisha, hi Rajesh, hi Seema, hi Samyukta, hi Tisha, how are you? Hi Rahul, hi Ishita, what's up? Hi Thakur, hi Ritika, कैसे हो गुलशन, क्या हाल है? Hi Ranjeet, how are you? Sneha, what's up? Hi Priyanshu, what's up? Hi Light, hi Ritika, hi Ishita, hi Sneha, hi Jaskaran, कैसे हो nostalgic queen? Hi Ritika, hello hello, hi Anish, Anishka, hi. अच्छा बाय द वे, मैंने आज आपके लिए कम्युनिटी पे, मैंने आज आपके लिए कम्युनिटी पे जो मैंने आपको कल बोला था, ऑलरेडी आपका होमवर्क शेयर कर दिया था, और आपके होमवर्क में दो क्वेश्चंस थे, एक क्वेश्चन ऑफ कोर्स कल के होमवर्क का और एक क्वेश्चन आज के होमवर्क का, उसमें descriptive as well as well as factual question है, तो वो आपने जरूर कर लेना है, एक बार जरूर देख लेना प्लीज, ठीक है। कम्युनिटी के अंदर वो आपको मिल जाएगा, एक ही पीडीएफ के अंदर डाला हुआ है। ओके ऑल राइट, तो आज हम लोग, आ, कल हम लोगों ने डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन ट्राई किया था, आज हम एक फैक्चुअल क्वेश्चन ट्राई करेंगे। फैक्चुअल क्वेश्चन आपके सामने है। ये फैक्चुअल क्वेश्चन जैसे कि मैंने आपको डे वन वाली क्लास में बताया था, ऐसे क्वेश्चंस को देखते ही आपको हर जगह पे कोई ना कोई नंबर्स देखने को मिल रहे होते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए फैक्ट्स, अ, को स्टेट किया जाता है। जरूरी नहीं है फैक्चुअल क्वेश्चन में हमेशा नंबर हो, पर कहीं ना कहीं आपको फैक्ट्स यहाँ पर जरूर देखने को मिलेंगे, ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी जो प्रूवन है, ठीक है। आपको यहाँ पर सिर्फ फैक्ट्स नहीं, हो सकता है किसी तरीके की टेबल भी देखने को मिले। अगर टेबल या पाई चार्ट नहीं देखने को मिल रहा है तो पैराग्राफ को और केयरफुली पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि फिर इस तरीके से फैक्ट्स मेंशन्ड होते हैं और कभी-कभी हम लोगों से कुछ-कुछ छूट भी सकता है। तो मेक श्योर कि जब भी आप इस तरीके का क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है, जब भी आप इस तरीके का क्वेश्चन कर रहे हैं तो इस बात का जरूर से ख्याल रखिए कि आप इन सारे फैक्ट्स को अपने नजर से हटने ना दें, कहीं ऐसा ना हो कि कुछ यहाँ से मिस हो जाए। इस बात का आपको जरूर ख्याल रखना है। अब ऐसे में बहुत सारे बच्चे यहाँ पर पूछेंगे, मैम एग्जाम के अंदर तो मार्क करना अलाउड ही नहीं है, आप यहाँ पर ये सारे फैक्ट्स मार्क करे जा रहे हो, पर हम कैसे मार्क करेंगे? तो ऐसे में आप एक ऐसी पेंसिल जरूर लेकर जाइएगा जिसको हम शार्प कर पाते हैं ना, वो वाली जो नॉर्मल पेंसिल होती है लीड वाली, I don't have it right now but ठीक है, है ना। तो वैसे ही पेंसिल लेके जाइएगा। उस पेंसिल का जो एंड होता है वो थोड़ा शार्प होता है एजेस से, ठीक है। तो क्योंकि वो थोड़ा शार्प होता है, इट्स वेरी इजी, आप उसको आगे से टिप से यूज भी नहीं करेंगे अगर, और पीछे से उससे अंडरलाइन करना शुरू करें या मार्क करना शुरू करें तो वो एक हल्का सा टिंट भी छोड़ती है, पर इसके साथ साथ में कहीं ना कहीं आपका जो पेपर है उस पे निशान भी बना देगी। तो वापस से जब भी आप पेपर रीड कर रहे होंगे, फिर से पैसेज रीड कर रहे होंगे, आप उन निशानों की मदद से ईजिली लोकेट कर पाएंगे अपने फैक्ट्स को। सो यहाँ पर आपको इस तरीके से बहुत सारे फैक्ट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करना चाहिए मैंने उस दिन भी बताया था, क्योंकि यहाँ से फैक्चुअल क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं और आप पैसेज में मोस्टली हर क्वेश्चन का आंसर ढूंढ सकते हैं, इतनी ज्यादा अंडरस्टैंडिंग या इंटरप्रिटेशन की जरूरत नहीं होती है, इसीलिए हमारा फु-, पूरा फोकस पैसेज पे होना चाहिए। क्वेश्चन को तो हम आराम से झेल ही लेंगे, तीन से चार क्वेश्चन के बाद में तो क्वेश्चन हमारा दोस्त बन ही जाएगा। तो यहाँ पे स्किमिंग का मेथड इस्तेमाल करेंगे, एक बार में फटाफट से इस पैसेज की तुरंत से रीडिंग लगा लेंगे और फिर ही जाएंगे क्वेश्चन पे, क्योंकि क्वेश्चन होंगे यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो यहाँ पे जल्दी से एक बार रीडिंग लगाएं। जी अक्षर जी बिल्कुल। एच डब्ल्यू के दोनों क्वेश्चन आज के लिए और कल के लिए मैंने ऑलरेडी कम्युनिटी पे मेरी तरफ से डाल दिए हैं, अड्डा की कम्युनिटी पे वो मौजूद है। अभी इस क्लास के एंड होते ही मैं लर्न विद शिप्रा पे भी उसे डाल दूंगी, आप वहां पे जाकर उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं और जैसे ही आप उन्हें सॉल्व कर लेंगे तो कल मैं उनके आंसर्स भी अपलोड कर दूंगी, तो आप चेक कर पाएंगे कि आपके क्वेश्चंस के आंसर्स एकदम करेक्ट है या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑनवर्ड्स जो भी हमारे होमवर्क के क्वेश्चंस होंगे मैं एंड में आंसर्स भी अटैच कर दूंगी। पर आप लोग क्या है ना इतने ज्यादा आलसी हो कि जस्ट इन केस अगर मैं साथ साथ आंसर्स अटैच कर दूं ना उस पीडीएफ के अंदर, तो आपने आंसर देख देख कर और वैसे ही सॉल्व कर लेना, आपने एक्चुअली बैठकर उसे सॉल्व नहीं करना, इस वजह से उसमें आंसर्स हम डालते नहीं है। एनीवे रीड कीजिए प्लीज, मैं हट जा रही हूँ।
नेक्स्ट पैराग्राफ। ज्यादा शिद्दत से समझ समझ के रीड करने की जरूरत नहीं है, फटाफट से आंखों से बस इसे निकाल दीजिए, ताकि इसे जब हम क्वेश्चन पढ़ रहे हो तो हमें एग्जैक्टली पता है कि कहाँ पे कौन सी चीज लिखी हुई है, क्योंकि शुरुआती कुछ क्वेश्चंस के लिए तो बार-बार पैसेज में आना ही पड़ेगा, और अगर बहुत ही ज्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन हो गए तो हर क्वेश्चन के साथ पैसेज में आना पड़ेगा, तो एकदम ज्यादा टाइम यहाँ लगाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट पैराग्राफ, ज्यादा बड़ा पैराग्राफ नहीं है तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको रीड करने में। क्वेश्चन देखिए, Answer the following questions based on the passage above. Question number 1 आ गया है, infer two possible ways. Infer two possible ways that the survey mentioned in paragraph 2 could be beneficial. Answer in about 40 words. अब याद रखो, यहां पर आपको अपने आप बता दिया ना कि कौन से पैराग्राफ में जाना है। ये कह रहा है आपके लीड वर्ड क्या है, पहला तो आपका लीड वर्ड है सर्वे। जो सर्वे की बात में बात पैराग्राफ 2 के अंदर की गई है, उस सर्वे के बारे में आपको ये बताना है कि ऐसे कौन से दो पॉसिबल वेज हो सकते हैं जिससे ये सर्वे कराना हमारे लिए फायदेमंद या बेनिफिशियल रहेगा। ये पूरी कहानी का आंसर आपको 40 शब्दों के अंदर देना है। आज ही मैं क्लास में बता रही थी और आप लोगों को भी बता देती हूँ, अगर कहीं पे भी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, चाहे वो आपके रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में हो या फिर वो आपके लिटरेचर में एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस में हो, अगर कहीं पर भी एमसीक्यूज और इसका मिक्सचर आता है, ठीक है, तो ऐसे में जब भी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करोगे तो या तो वहां पर लिखा हुआ होगा कि वन वर्ड में आ रहा है, 40 वर्ड्स में आ रहा है, और अगर वन वर्ड 40 वर्ड या ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है, कोई भी वर्ड लिमिट गिवन नहीं है, तो आप 40 वर्ड्स की वर्ड लिमिट मान के चलोगे।
ठीक है, जैसे यहाँ पे 40 वर्ड्स ऑलरेडी गिवन है, पर यहीं पर अगर ये complete the following sentence appropriately करके होता तो कोई वर्ड लिमिट नहीं होती ना, एक वर्ड की वर्ड लिमिट है ना, दो वर्ड लिखने ना चार वर्ड लिखने ना चालीस वर्ड लिखने हैं। तो ऐसे में मैं कितनी वर्ड लिमिट लेकर चलूं, चालीस, चालीस वर्ड्स की, 40 वर्ड्स की वर्ड लिमिट होनी चाहिए। ठीक है, अब जरा इस क्वेश्चन को हम आंसर कैसे कर सकते हैं, पैराग्राफ 2 के अंदर जाएँगे और देखेंगे कि सर्वे में क्या फायदा हो रहा है। देखो पढ़ते जाओ, ये देखो बेनिफिशियल बताने दो तरीके। देखो expert say that the number of deaths due to people not wearing helmets and seat belts could be more as the data available may not have captured the details entirely. Data जितना अवेलेबल है उसने जितनी डिटेल्स इंटायरली, uh, कैप्चर की है, जितनी भी डिटेल्स कैप्चर की है वो ही बहुत ज्यादा शॉकिंग है। सोचो अगर और ज्यादा सर्वे किया जाता और डेटा और कलेक्ट किया जाता तो शायद हमें और नंबर्स पता चलते। तो ये हमें कैसे फायदा कर रहा है, कैसे फायदा कर रहा है हम लोगों को ये चीज? भाई ऐसे नंबर्स जो इतने दिल दहला देने वाले नंबर्स हैं ऑलरेडी, अगर ये नंबर्स कंप्लीट नहीं है और, और नंबर्स इनके अंदर ऐड हो सकते हैं, तो आपको नहीं लगता कि जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं उनकी आँखें खुल जाएँगी ये नंबर्स देखकर? और पॉलिसी मेकर्स ही क्यों, जो पब-, पब्लिक है, पहली बात तो पॉलिसी मेकर्स की आँखें खुलेंगी, वो देखेंगे यार ये क्या नंबर्स है। हो सकता है कि वो सीट बेल्ट के लिए और आपके हेलमेट के लिए बहुत ही कड़ी से कड़ी रूल्स निकाले, रेगुलेशंस निकाले। दूसरी बात, हमारी एज अ पब्लिक आँखें खुल जाएगी कि यार हम अपनी जिंदगी के साथ ये क्या कर रहे हैं। हम लोग भी कोशिश करेंगे कि यार हेलमेट और सीट बेल्ट की बिना तो कहीं पर भी ना जाएँ, है ना, ऐसा ही होगा ना। तो पब्लिक अवेयरनेस आएगी और यहाँ पे पॉलिसी मेकर्स जो हैं, पॉलिसी मेकर्स भी कहीं ना कहीं इसके लिए कड़े से कड़े स्टेप लेंगे। ये दो मेरे को इंपॉर्टेंस यहाँ पे बतानी है कि ये इसके बेनिफिट्स हो सकते हैं। ऑल राइट, ये हो गया आपका question number 1 subjective. Next question, As per the given statistical data in the passage, how will the graph show the fatal road accident in the passing years? Option A, moving upwards. Option B, moving downwards. Option C, moving linear. या फिर option D, moving haphazard. हाँ जी, क्या लगता है क्या ऑप्शन हो सकता है? अब देखो यहाँ पे जब भी आप ऐसे क्वेश्चन में, अभी जैसे बहुत सारे बच्चे बेचैन होकर बिना कोई डेटा देखकर आंसर कर रहे हैं ना, ऐसा बहुत बार होता है जब हमारे पास टाइम की कमी होती है और हम अपने हिसाब से जितना जो पड़ा होता है उस लिटिल इन्फॉर्मेशन के साथ मार्क कर रहे होते हैं। चलो अच्छी बात यह है कि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ज्यादा से ज्यादा ये सही नहीं होगा उतने ही नंबर कटेंगे। पर अगर यही, अ, एटीट्यूड हम लोग CUET में लेकर चले गए तो दिक्कत हो जाएगी। ये बात हमें याद रखनी है, नंबर वन। नंबर टू, जब भी ऐसा हो तो हम फटाफट से उस स्टैटिस्टिकल डेटा को रेफर कर लेंगे जो कि पैसेज के अंदर गिवन है, ठीक है। अब आपको बताना है कि वो डेटा जो पैसेज के अंदर गिवन है, अगर उस डेटा को यूज करके हम ग्राफ बना रहे होते, ठीक है, उस डेटा को यूज करके अगर हम ग्राफ बना रहे होते, क्या शो करने के लिए किस चीज का ग्राफ बना रहे होते, फेटल रोड एक्सीडेंट्स का ग्राफ बना रहे होते कि भाई रोड एक्सीडेंट्स कितने जानलेवा रोड एक्सीडेंट्स हुए इतने सारे इयर्स में, इतने सारे सालों में, तो वो ग्राफ कैसा दिखता? क्या वहाँ पर आपको ये देखने को मिलता कि सारे के सारे सालों में जो फेटल रोड एक्सीडेंट्स है वो बढ़ते जा रहे हैं, वो घटते जा रहे हैं, ठीक है, वो मूव करते जा रहे हैं या वो एकदम स्टैग्नेंट है? तो आपको वो ग्राफ कैसा दिख रहा होता? चाहिए तो फेटल एक्सीडेंट ढूंढ भी लीजिए यहाँ पे, आपको जहाँ पर भी मिल जाए। अगर यहाँ पर भी चेक करना है तो चेक कर लीजिए, अगर आपको कोई भी डेटा मदद करता है तो। मेरे ख्याल से जब हम दोनों पैराग्राफ पढ़ते हैं तो ये बात हमारे सामने आ जाती है कि जिस हिसाब से इंडिया में, अ, ये रोड एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, धीरे धीरे over a period of time road accidents बढ़े जा रहे हैं। अगर आज इतने एक्सीडेंट्स हुए हैं तो इसके बाद में ये और बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। तो अगर हम ग्राफ बनाएँगे इसका तो नेचुरली इसका ग्राफ जो है वो कैसा लगेगा, ऊपर जाता हुआ दिखेगा, कॉन्स्टेंटली बढ़ता हुआ दिखेगा, ठीक है। हर टाइम के साथ में ये जो ग्राफ है ये बढ़ता जा रहा है। तो इस चीज को हम शो करेंगे तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर आप लोग दे रहे हैं, ठीक है। Moving upwards, A should be the correct answer, A एकदम इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर सी देखिए। What does the survey of sixteen, uh, 2016 suggest about the riders? 2016 का जो सर्वे है वो राइडर्स के बारे में क्या सजेस्ट करता है? हाँ जी, अब यहाँ पर ऑप्शन नहीं है आपके पास में, आपके पास केवल लीड वर्ड्स गिवन है, द सर्वे ऑफ 2016। आपको 2016 का सर्वे उठाकर देखना और बताना है कि राइडर्स के बारे में हमें क्या पता चलता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन के अंदर, देखते हैं 2016 में क्या हुआ है। और तो आपको कहीं, और तो कहीं पे 2016 जैसे हम लोग स्टार्टिंग में ही देख रहे हैं तो पूरा यहाँ से लेके 2016 तक दिख रहा है और यहीं तक दिख रहा है, इंटायरली तक। राइडर्स के बारे में क्या पता चलता है? हाँ जी, हम लोगों को यहाँ से ये पता चल रहा है कि जब हम इस डेटा को देखते हैं 2016 में कराए हुए सर्वे पे, तो ये पहली बार है कि हमने ऐसा कोई डेटा कैप्चर किया है, तो हमें पता चलता है deaths caused due to people not wearing helmets. ठीक है, यहाँ पे states have reported that one of every 5 bike occupants who died in crashes was not wearing a helmet and their total number was this. So हम कंक्लूजन के अंदर क्या निकाल सकते हैं कि 2016 के सर्वे से हमें ये पता चलता है that a significant number of riders were not wearing helmets at the time of the accidents. आप सोचो 5 में से हर एक इंसान जो था, every 5 biker bike occupants who died in the crash, जो 5, अ, बाइक ऑक्यूपेंट्स अगर मरे हैं तो उनमें से आपको पता है कि सिग्निफिकेंट, अ, नंबर ऑफ पीपल जो है, एक एक इंसान, हर 5 में से एक इंसान ऐसा था जिसने हेलमेट नहीं पहना हुआ था। इतनी बेसिक सी चीज की वजह से कि हेलमेट डालना था बस, उसकी वजह से उन्होंने जान गंवा दी है। तो ये हमारा इससे कंक्लूजन निकलेगा, तो हम इसे ऐसे ये वाला इंस्टेंस डाल के लिख देंगे, नहीं तो मैंने जो पहले बताया उतना लिख के भी हम छोड़ सकते हैं। आ जाएँगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको यहाँ पर पोल देखने को मिल रहा है, 3 ऑप्शन के अंदर ही है ये। Identify the tone of the passage from the following 3 options. आपके पास 3 ऑप्शंस है और आपको बताना है कि इनमें से पैसेज की टोन कौन सी है, रिफ्लेक्टिव, कंसर्न या फिर प्राउड।
ठीक है, क्या लगता है जब हम पैसेज को पढ़ते हैं तो पैसेज की टोन कैसी नजर आती है? क्या हमें पैसेज की टोन रिफ्लेक्टिव लगती है, हाँ यार ये गलती तो हो गई है, या फिर आपको यहाँ की टोन कंसर्न लगती है कि भाई ये दिल दहला देने वाली चीजें हो रही है, हम लोगों को जाग जाना चाहिए, या फिर आपको पैसेज की टोन घमंड से भरी हुई लग रही है? मेरे को लगता है बहुत सारे बच्चों ने, इनफैक्ट सारे बच्चों ने एकदम करेक्ट आंसर दिया है। आद्या, अक्षर, प्रियांशु, प्रिया, शांभवी, लकी, पल्लवी, प्रणव, यशस्वी, सबने सबने एकदम करेक्ट आंसर दिया है। Concern is the correct answer. इसमें जो नंबर निकल कर आ रहे हैं वो एक्चुअली हम सबके जागरूक होने के लिए है, हमारे कंसर्न दिखाने के लिए है। तो B should be the correct answer. Next question देखो, ये भी पोल है। Which of the following is an example of danger as mentioned in paragraph two? Paragraph two के अंदर डेंजर मेंशन किया हुआ है, इसमें से कौन सा उसका एग्जाम्पल हो सकता है? एकदम से पैराग्राफ टू में भाग के जाने की जरूरत नहीं है, पहले क्वेश्चन पढ़ लो पूरा, चारों के चारों ऑप्शन पढ़ लो, फिर पैराग्राफ टू में जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए कहता है avoiding traffic lights, option number B कहता है not wearing helmets while riding a two wheeler, option number C कहता है रेस बिटवीन व्हीकल्स, और ऑप्शन नंबर डी कहता है the study by the United Nations. हाँ जी, चले सेकंड पैराग्राफ पे, ये लीजिए सेकंड पैराग्राफ, डेंजर। ऑलराइट, इसका करेक्ट आंसर देखें आप लोगों ने क्या दिया और इसका करेक्ट आंसर क्या है। बच्चों इसका करेक्ट आंसर ई का हो सकता है not wearing helmets while riding two wheeler, है ना, बी हो सकता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है कुमुद ने, आकांक्षा ने, प्रिया ने, शांतनु ने, अंकित ने, दिशा ने, शिनू ने, एकदम करेक्ट आंसर है बी। यार जब आप हेलमेट पहनकर नहीं चला रहे होते हो तो आप अपनी जान भी खतरे पे ला डालते हो, पीछे जो आपके साथ बैठा हुआ है उसकी जान भी खतरे में आती है, इनफैक्ट जो एक्स वाई जी पर्सन है उसकी जान भी खतरे में आती है। ठीक है, next question, question number F देखो, how might the result of study by UN impact the readers. भाई स्टडी जो कंडक्ट कराई थी यूएन ने, वो हम लोगों को कैसे कोई मतलब कुछ सिग्निफिकेंट इंपैक्ट हमारे ऊपर डाल पा रही है या नहीं। हमारे लिए लीड वर्ड है यूएन, यूएन ढूंढ लेंगे, यूएन की स्टडी।
ये रहा क्वेश्चन, ये पैराग्राफ नंबर 2 में, a study by the United Nation last year had estimated that wearing an appropriate helmet improves chances of survival of bikers by 42%. तो जब आप यहाँ पर एज अ रीडर ये बात पढ़ते हो, आप में से बहुत सारे बच्चे बाइक चलाते होंगे, बाइकर्स होंगे, बाइक्स वाइक्स पसंद होंगी, तो जब आप ये बात पढ़ते हो कि यूनाइटेड नेशन ने एक स्टडी कंडक्ट कराई पिछले साल और उन्होंने एस्टिमेट किया कि एक, अ, यू नो, अप्रो-, अप्रोप्रिएट हेलमेट पहनना आपके सर्वाइवल के चांसेस को 42% से बढ़ा देता है। अगर आप हेलमेट पहनकर रखते हो तो आप, आपके चांसेस रोड पे सेफ रहने के सिग्निफिकेंटली बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में आपको क्या होगा, आप भी मोटिवेटेड फील करोगे, एक पॉजिटिव इंपैक्ट आप पे आएगा, आप भी हेलमेट पहन के बाइक चलाओगे, है ना। तो ये हम लिखेंगे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, um, complete the sentence appropriately. People do not wear helmets और सीट बेल्ट्स मे बी बिकॉज, भाई लोग क्यों नहीं पहनते हैं, अ, ये हेलमेट्स और, अ, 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 सीट बेल्ट क्यों नहीं लगाते हैं? क्योंकि आपको ऐसा लग रहा होता है ना कि इसका इस्तेमाल ही क्या है, इतना ज्यादा जरूरत ही क्या है इसकी। ऐसे लोग जो बेल्ट नहीं लगाते, सीट बेल्ट नहीं लगा रहे हैं, अ, हेलमेट नहीं पहन रहे हैं, उनको पता ही नहीं है कि सीट बेल्ट ना लगाने से या हेलमेट ना लगाने से क्या हो जाएगा। तो उनको ये चीज पता ही नहीं, और जब उनको ये चीज पता ही नहीं है तो, अ, वो लोग इतने मोटिवेटेड होंगे नहीं सीट बेल्ट या फिर, अ, अ, हेलमेट लगाने के लिए। So they underestimate the risk associated with not using the safety measures. Last question देख लीजिए, सॉरी, state true और false. The title Rising Concerns Over Road Safety is appropriate for this passage. हाँ जी, आपको क्या लगता है ये जो पैसेज हमने पढ़ा है, इस पैसेज के लिए अगर हम टाइटल डालते हैं rising concerns over road safety, तो क्या ये अप्रोप्रिएट होगा, ट्रू या फिर false? Priya final time, Priyanshu, Disha, Shalini, uh, Bharat, Shivam, Oshika, Shalini, Mansi, Akshit, Gargi, Rahul, Priya, Akshar, Akshit. Absolutely correct answer, true is the correct answer. ये एकदम सही होगा क्योंकि ये पूरे के पूरे पैसेज में हमें बताया है कि भाई रोड की, रोड पे जो चीजें हो रही है वो बिल्कुल भी सही नहीं है, और इसी वजह से हम कितने सारे लोगों को डेली बेसिस पे खोए जा रहे हैं। सो इट्स हाई टाइम कि हम इस चीज को लेकर थोड़े जागरूक हो जाएँ और जागरूक होके सीट बेल्ट और हेलमेट्स के प्रति, अ, अ, यू नो, जागरूकता फैलाएँ भी और खुद भी यूज करें।
ठीक है, आज का जो होमवर्क है वो ऑलरेडी मैंने उस पे कम्युनिटी पे डाल दिया है, टेलीग्राम पे भी मैं अभी डलवा दे रही हूँ इमीडिएटली। ठीक है, ओके, कोई फॉल्स भी तो बोल दो, बच्चे इंस्पायर हो जाते हैं ना जल्दी से। वही तो अभी हमने देखा कि कैसे हमने इतनी सारी चीज़ें कि हम इंस्पायर हुए नहीं, नहीं अब तो हेलमेट और सीट बेल्ट लगानी है, है ना। सो मैंने कम्युनिटी पे डाल दिया, अड्डा की कम्युनिटी अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे इंग्लिश का एक स्पेशल ग्रुप बना हुआ है, उसके अंदर मैं नोट्स भी शेयर किया, पी वाई क्यूज भी शेयर किया और होमवर्क भी शेयर कर दिया, आज का भी होमवर्क शेयर कर दिया, तो वो आपने हंड्रेड परसेंट कर लेना है, ठीक है। और मैं आपसे कल मिलूंगी एक नए क्वेश्चन के साथ में, कुछ नया क्वेश्चन करेंगे, कुछ पी वाई क्यू करेंगे और देखेंगे सी बी एस ई का लेवल कैसे आता है। और धीरे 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 सीरीज के खत्म होते होते हम एकदम कॉन्फिडेंट हो जाएंगे हमारे रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन के अंदर। सो उसी उम्मीद के साथ में मैं भी चलती हूँ। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना मत भूलना, होमवर्क करना मत भूलना, मैं आंसर बहुत ही जल्दी पोस्ट करूंगी, और चैनल को कर देना subscribe. I will see you tomorrow at nine. Okay okay, all right, bye bye, take care, I love you. Hi, hello Riya, hi Rashmi, hi Rohit, hi Krish, hi Srishti, hi Nisha, hi Gold, hi JEE, hi Anshuman. आ एनिमी का पार्ट टू जो है वो कल आएगा, कल हम जुनून में पार्ट टू कर रहे होंगे। Hi Ansh, hi Shreya, hi Udit, hi Akshat, hi Nisha, hi Ishan, कैसे हो खुशी, क्या हाल है? Hi Janvi, hello Rashmi, hi Swati, hi nostalgic, hi Krish, Hare Krishna, hi Priyanshu, how are you, hi Aditi, hi Anurag, hi Shantanu, hi Bhavya, hi Raunak, कैसे हो प्रशांत, क्या हाल है? हाय अनिरुद्ध, व्हाट्स अप? अरे मैम ये क्वेश्चंस तो आपके सैम्पल पेपर पेपर वाली बुक का है, मैंने किया है। <laughs> ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना, क्योंकि मतलब सीबीएसई क्वेश्चन है एडिशनल प्रैक्टिस पेपर का, देखा होगा हंड्रेड परसेंट। हाय प्रशांत, कैसे हो? हाय कृति, क्या हाल है? शांतनु, युवराज, व्हाट्सअप। चलो फिर फटाफट से शुरू करते हैं आज के सेशन को। आज हम करने वाले हैं अगेन सेक्शन ए से जो पहला वाला क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपको तो पता ही है। डिस्क्रिप्टिव जो क्वेश्चन है उसको करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? डिस्क्रिप्टिव में आपको याद है ना कि हमें पैसेज पे कम ध्यान देना होता है, क्वेश्चन पे ज़्यादा, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा ट्विस्टेड होते हैं। तो ऐसे में हम लोगों को पैसेज को फटाफट से एक यू नो बस इसका थीम एनालिसिस करके छोड़ देना है। थीम एनालिसिस के लिए फटाफट से इसका फर्स्ट वाला पैराग्राफ पढ़ लेंगे और इसका लास्ट वाला पैराग्राफ पढ़ लेंगे।
इससे हमें पता चल जाएगा कि ये पैसेज किस बारे में है, ठीक है, है ना। और जैसे इतना पता चल गया, होमवर्क के क्वेश्चन मैं ऑलरेडी सेंड कर चुकी हूँ कल और उससे पहले कि आज का होमवर्क क्लास के बाद आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये दोनों अगर पैराग्राफ्स हमने पढ़ लिए तो हमें आइडिया लग जाएगा पैसेज किस बारे में है। सीधा क्वेश्चन पे जाएँगे और क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट के हिसाब से पैसेज चेक करेंगे। रिक्वायरमेंट नहीं होगी, मैक्सिमम क्वेश्चंस अगर थीम बेस्ड ही होंगे तो फिर करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहला पैराग्राफ रीड कर लीजिए Apollo the Greek god of music से। Apollo, the Greek god of music and healing, always maintained that he was the greatest musician in the world until Marsyas, who was part animal and part human, played the flute. Apollo's jealousy and insecurity drove him to eventually slay Marsyas so that his status as the greatest musician remained unchallenged. One's usual imagination of a god is being who is all-knowing and pure in every intention. What makes the Greek gods interesting is that they are shown as flawed beings who do not always act like gods. Last के अंदर आएंगे। In Greek mytho- uh, mythology, the gods take every opportunity to, le- uh, to reveal and establish their divinity, but also fall prey to human impulses. Perhaps the Greeks did so to help generations of readers reflect on important life lessons to avoid tragic downfalls. So हमने जब ये दोनों पढ़ा तो सबसे पहले तो हमें यहाँ से जो थीम पता चल रहा है वो है भाई ग्रीक गॉड्स के बारे में बात हो रही है, खास करके एग्जाम्पल में अपोलो के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। इस बारे में बात हो रही है कि कैसे Apollo greatest musician of all time थे, और जब उन्होंने देखा कि उनका ये जो टाइटल है ये चैलेंज हो गया है तो उन्होंने अपने टाइटल को बचाने के लिए, ठीक है, उन, उन्होंने अपने टाइटल को बचाने के लिए जो उनका ओपोनेंट था मार्सियस उसको स्ले कर दिया, खत्म कर दिया। बच्चों इस तरीके के इम्पल्सेस जो होते हैं वो यूजुअली ह्यूमन बींग्स के अंदर देखने को मिलते हैं। हम ही हैं जिनसे कुछ चीजें बर्दाश्त नहीं हो रही होती हैं, हम ही हैं जो तुरंत इंपल्सिव डिसीजन ले रहे होते हैं। भगवान को ये बातें शोभा नहीं देती, है ना। जैसे ही हम ये फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ के लास्ट पे आते हैं तो हमें पता चलता है कि भगवान को यहाँ पर इस तरीके से ह्यूमन जैसा इसके लिए दिखाया गया था क्योंकि कहीं ना कहीं ग्रीक माइथोलॉजी में लोग ये चीज प्रूव करना चाहते थे कि आप चाहे भगवान ही क्यों ना हो, अगर आपने इंपॉर्टेंट लाइफ लेसन, जिंदगी के ये जो लेसन है जो इस पैराग्राफ के अंदर भी डिस्कस्ड है, अगर ये लेसन्स आपको नहीं पता है, आप सही रास्ते पे नहीं चल रहे हो, तो आप भगवान ही क्यों ना हो, एक ट्रैजिक डाउनफॉल आपका इंतजार कर रहा है। ऑल राइट, तो ये थीम है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है।
यस भव्या, आपने किया होगा, skip it. They are shown as flawed beings who do not always act like gods. Paragraph 1 में लिखा हुआ है। सवाल ये है, which of these are examples of the above statement? हाँ जी, यहाँ पे ऊपर जो लिखा हुआ है, ये जो स्टेटमेंट दी हुई है पैराग्राफ 1 से, they are shown as flawed beings who do not always act like God, इनमें से नीचे दिए गए स्टेट, नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन से बेस्ट एग्जाम्पल्स हो सकते हैं? कौन से बेस्ट एग्जाम्पल्स हो सकते हैं? हाँ जी, ओनली 1 एंड 3। 1 कहता है God's getting attached and falling in love, 3 कहता है God showing kindness and compassion to all, या फिर B only second and fifth. Second कहता है God's punishing mortals for their wrong doing, and fifth कहता है God's killing a mortal out of jealousy and insecurity. C कहता है ओनली 1, फोर्थ एंड फिफ्थ, और डी कहता है only second, fourth and fifth. Yeah, so basically we were discussing long back, we were discussing additional practice paper. तो उस टाइम पे there were many students जो आज क्लास में हैं, they were following me and उन्होंने ज़रूर ये देखा होगा because this is from additional practice paper. Lot of students have not gone through additional practice paper, so मेरा responsibility at this time तो था कि मैं वो क्वेश्चन भी लाऊं ना। So if you have solved additional practice paper with me, then, uh, you can skip the class, no problem. हाँ जी, क्या लगता है? सी लग रहा है, सी, डी। कृति, मैंने होमवर्क का क्वेश्चन पोस्ट कर दिया है। आ, जो हमारा टेली, आ, जो हमारा कम्युनिटी है अड्डा के ऐप पे, जो हमारा कम्युनिटी है, योर ग्रुप के सेक्शन में इंग्लिश वाला सेक्शन दिखेगा, उसके अंदर डी ए सी भी बोल रहे हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर इसका होगा C, absolutely correct. Only 1, fourth and fifth. Description जो है फर्स्ट, फोर्थ एंड फिफ्थ का एग्जाम्पलीफाई करता है स्टेटमेंट को और शो करता है कि भगवान में भी कमी हो सकती है और कभी-कभी भगवान भी ह्यूमन बींग्स की तरह एक्ट करते हैं। तो C should be the correct answer. Gods getting attached and falling in love, gods deceiving everyone for their personal gains, and gods killing a mortal out of jealousy and insecurity. Which of these would Apollo most likely say about Marsyas' musical ability? आपको क्या लगता है इनमें से कौन सी चीज अपोलो मार्सियस के लिए उसकी म्यूजिकल एबिलिटी के लिए कहेंगे? मैं आपको फिर से इसका लीड वर्ड जो है वो दिखाकर पैसेज में लेकर जाऊँगी, just in case if you want to confirm. But आप यहाँ पर कोशिश ये कीजिएगा कि आप एलिमिनेशन करें, बिकॉज उसी से आप मोस्ट, uh, करेक्ट आंसर पे लैंड कर पाएँगे।
ए कहता है why does everyone think he plays music well, it is obvious that he doesn't have talent. B, why is he challenging me like that, I wonder what is troubling him that I can heal. C, how can an animal play the flute, such creatures must know their place. या फिर D, how dare he play better than me, I am suppose to be the best in the world. First paragraph में ही हम लोगों ने अपोलो और मार्सियस का एकदम आमना सामना देख लिया था। इसके अलावा तो मुझे लग भी नहीं रहा है कि मार्सियस कहीं पर प्रेजेंट है, तो पहले, अ, पैराग्राफ में ही देख लिया था। और हमने देखा था कि जैसे ही, अ, मार्सियस की एंट्री होती है और वो एक्चुअली बहुत ही कमाल की फ्लूट बजाते हैं, तो अपोलो एकदम से जेलिस हो जाते हैं और इनसिक्योर हो जाते हैं और मार्सियस को मार देते हैं ताकि से उनका स्टेटस जो है ग्रेटेस्ट म्यूजिशियन का वो अनचैलेंज रहे। अब आपको क्या लगता है इस इंफॉर्मेशन को यूज करके आप क्या कह सकते हो कि अपोलो मार्सियस को लेकर क्या बोल रहे होंगे? इस इंफॉर्मेशन को यूज करना है और सोचना है कि अपोलो मार्सियस को लेकर क्या सोच रहे होंगे क्योंकि वो एक अच्छे म्यूजिशियन हैं। D, uh, Vansh, I have sent the homework questions on community. D, D को लॉक करें। रश्मि, श्रेया, स्वाति, ईशान, प्रियांशु, अंकित, डी होगा। प्रशांत, ओके, ऑल राइट, बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका डी होगा। How dare he play better than me, I am suppose to be the best in the world. अपने स्टेटस को मेंटेन करने के लिए कि इस दुनिया के अंदर उनसे बेहतर कोई नहीं है, उन्होंने यहाँ पर मार्सियस को मार दिया है और, अ, अ, you know, यही कहीं ना कहीं उन्होंने इस चीज को लेकर सोचा होगा मारने से पहले कि ये मेरे से पे-, बेटर कैसे प्ले कर सकता है इस दुनिया के अंदर, तो मैं ही सबसे बेस्ट प्ले करता हूँ। ऑलराइट, नेक्स्ट देखना। Why does the author begin the passage with a description of Apollo? भाई ये जो पैसेज है, इस पैसेज की शुरुआत, फर्स्ट वाला जो पैराग्राफ है वो उसमें अपोलो से इस पैसेज की शुरुआत क्यों हुई है? A, to show that the Greek gods have immense power and influence over the mortals. B, to emphasize the point that the Greek gods are based in interesting stories. C, to highlight the point that the Greek gods are more human-like in nature. या फिर D, to state that the Greek gods are also allowed to make mistakes. क्या लगता है एकदम स्टार्टिंग में अपोलो के बारे में क्यों बात की गई है?
ये जो जो बच्चे <laughs> प्रपोज प्रपोज के नाटक चल रहे हैं ना तुम्हारे, मैं तुम्हें बता देती हूँ, बहुत सारे बच्चों के पंद्रह तारीख से पेपर है। आज की तारीख का तुम्हारे लिए और कोई मतलब नहीं होना चाहिए सिवाय इस चीज की कि तुम्हारा काउंटडाउन शुरू हो गया है। पंद्रह से बहुत सारे बच्चों के पेपर है, हिंदी का पेपर है, फिर बाईस को इंग्लिश का पेपर है। तुम प्रपोज वपोज करते ही जाओगे फिर, हाँ वहां तुम्हें मिलनी नहीं है, और फिर जो दिन है वो भी खराब हो जाना है, मतलब नहीं है कोई। पढ़ाई कर लो, बाद में कर लेना ये। सी कर दूं lock, to highlight the point that Greek gods are more human like. ठीक है भाई, सी को लॉक कर दिया है, सी एकदम करेक्ट आंसर है, to highlight the point that the Greek gods are more human like in nature. भाई यहाँ पर अपोलो के बारे में इसीलिए बताया है क्योंकि हम जब कंक्लूजन में जाते हैं तो वहां पर भी हमें पता चलता है कि ये जो ग्रीक माइथोलॉजी है उसमें ये एक पॉइंट जो है वो मेक करना चाहते थे, और पॉइंट ये है कि कहीं पर भी आपको ये ना लगे कि कोई किसी इंसान, किसी को अगर गॉड का स्टेटस मिला है तो वो जो मर्जी चाहे कर सकता है, चाहे वो कोई भी हो। अगर वो गॉड भी होगा और वो एकदम ऊपर एक्ट करेगा अपने पावर से, या जैसे उसे एक्ट करना चाहिए उसके ऊपर जाएगा, तो डाउनफॉल उसका भी आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे Greek gods human like act कर रहे थे और उनका भी डाउनफॉल आएगा, ये चीज बताने के लिए यहाँ पे अ, ये अपोलो को मेंशन किया गया है। ये बुक खोल के बैठे हैं बच्चे, हाय राम, ये ऐसी लेवल की चीटिंग करके कहाँ जाओगे तुम? कोई बात नहीं, आज तुम्हारा तीसरा दिन है इस रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की सीरीज में, तो मैं सोच रही हूँ कि ठीक है थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है तो होते रहे, बट जैसे जैसे हम आगे जाते जाएंगे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का लेवल बढ़ाती रहूंगी। हाँ, और ऐसे ऐसे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन लाऊंगी जिसको बुक में भी तुम नहीं देख पाओगे, फिर उसके बाद में फिर मत कहना कि ऐसा क्यों कर रहे हो मैम करके ना। What is ironic about Apollo being the one who slays Marsyas? Answer in about 40 words. चालीस शब्दों में बता दीजिए, अपोलो का मार्सियस को मारना आयरॉनिक क्यों है? अपोलो का मार्सियस को मारना आयरॉनिक क्यों है?
अब देखो यार अपोलो कौन है? अपोलो है गॉड ऑफ हीलिंग। बेसिकली ये, ये भगवान है यार। आप जब कभी भी आयरॉनिक का मतलब होता है कही हुई बात अलग है और जो सच्चाई है वो अलग है, दोनों में जब डिफरेंस होता है, इनफैक्ट उल्टे होते हैं, तो उसे हम आयरनी कहते हैं। अब सुनो, भगवान के पास हम जाते हैं, हम बहुत ज्यादा टेंशन में होते हैं, बहुत ज्यादा दुखी होते हैं, हम भगवान के पास जाते हैं किस उम्मीद से कि भगवान हमारे अंदर ये जो वुंड्स है इनको हील करेंगे। और फिर अपोलो तो माने ही जाते हैं गॉड ऑफ हीलिंग। तो बेसिकली एक इंसान जो परेशान है, एक इंसान जिसको हीलिंग की जरूरत है, अपोलो आइडियली उसे हील करने चाहिए। बट हुआ क्या है कि अपोलो खुद ही डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं, हील करने की बजाय बंदे को मार दिया है इन्होंने। तो वैसे तो गॉड ऑफ हीलिंग है, काम इनके हीलिंग वाले कतई नहीं है, मार रहे हैं बंदे को, तो ये क्या है, आयरनी है। तो यही आयरॉनिक यहाँ पर रहेगा। अ, एक मिनट रुको, मुझे देखने दो, तो कम्युनिटी का नीचे लिंक विंक नहीं दिया हुआ है क्या? अच्छा, got it, got it, got it, got it, got it. सुनो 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 सुनो, मेरे को लगता है कि ये कम्युनिटी का इन लोगों ने लिंक यहाँ नीचे नहीं डाला हुआ है। अ, अच्छा सुनो सुनो, मैं क्या करूँगी, जैसे क्लास खत्म होगी I call the team and वो लोग कमेंट सेक्शन के अंदर कम्युनिटी का लिंक पिन कर देंगे। You just click on that link and directly आप कम्युनिटी में पहुँच जाओगे। वहाँ पे आपको ना सिर्फ एक नहीं, मैं आपको, मैं एक पीडीएफ के लिए नहीं भेज रही हूँ, वहाँ पे आपको सारे शॉर्ट नोट्स मिल जाएंगे, सारे पीवाईक्यूज मिल जाएंगे, सब कुछ वर्ड फॉर्मेट में। और मैं आपको जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का होमवर्क दे रही हूँ वो भी मिल जाएगा। तो वहाँ पे ना बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप कम्युनिटी नहीं देखे हो तो वो एक बेस्ट जगह है, वहाँ से आपको सब कुछ डाउनलोड करने मिल जाएगा, एक क्लिक में डाउनलोड होगा, एब्सोल्युटली फ्री। ओके, नेक्स्ट देखो, Based on your reading of paragraph 3, explain what invulnerable means. Answer in one sentence. आपको बोला एक सेंटेंस के अंदर आंसर करके बता दीजिए इनवल्नरेबल का क्या मतलब है। पैराग्राफ 3 में जाके देखना है। तो पैराग्राफ 3 में आ जाते हैं और बता देते हैं कि इनवल्नरेबल का क्या मतलब है। ज्यादा से ज्यादा एक सेंटेंस आप यूज कर सकते हैं। ये रहा इनवल्नरेबल, याद से, याद से, रुको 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 यार, हम लोग, अ, कमेंट सेक्शन के अंदर इंग्लिश वाली कम्युनिटी का लिंक पिन कर सकते हैं क्या, जहाँ से बच्चे आराम से होमवर्क डाउनलोड कर पाएँ? बिकॉज वो एक इशू है मेरे ख्याल से, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पिन नहीं है। सो कमेंट सेक्शन में पिन कर दीजिए और अभी जो लाइव चैट है उसमें भी ऊपर पिन कर दीजिए।
ओके, हाँ जी, इनवल्नरेबल ये रहा। अब देखो, मान लो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आपके सामने आ जाए जिसके अंदर वोकैब है और आपको नहीं पता है उस वर्ड का क्या मीनिंग है, तो ऐसे में आसपास का मतलब इससे रिलेटेड जो भी पूरा सेंटेंस है उसे रीड कर लीजिए। जैसे कि still the gods were not invulnerable and were often wounded and suffered so much that they'd pray for death. अब यहाँ पर जब मैं ये रीड कर लेती हूँ तो मेरे को इसको अपने भाषा के अंदर ट्रांसलेट कर लेना है। मैं अपने भाषा में जब ट्रांसलेट करूंगी, आपको पता है हर एक शब्द का एक मीनिंग होता है, तो जब मैं इस पूरे सेंटेंस को ट्रांसलेट करने की कोशिश कर रही होंगी, मैं आकर इनवल्नरेबल पे रुकूंगी, मेरे आसपास दिमाग में गेस चल रहा होगा कि इसका क्या मतलब पॉसिबली हो सकता है, क्या ये पॉजिटिव वर्ड है, क्या ये नेगेटिव वर्ड है, इसका क्या पॉसिबल मीनिंग हो सकता है। एंड जो मेरे दिमाग में चल रहा है, कोई जरूरत नहीं है उसका वो एकदम करेक्ट डिक्शनरी मीनिंग हो, डिक्शनरी में वही लिखा हो, एग्जैक्ट डेफिनेशन हो, आपके दिमाग में जो समझ में आ रहा है उस टाइम पे सेंटेंस को पढ़ के वही आपने लिख देना है। ये लोग चाहते भी नहीं है कि आपको एकदम करेक्ट मीनिंग पता हो। So still the gods were not invulnerable and were often wounded and suffered so much that they pray for death. तो हम देख सकते हैं कि सेंटेंस का मतलब है कि भगवान जी इनवल्नरेबल नहीं थे और वो भी बहुत बार जख्मी हो जाते थे, वो सफर करते थे इतना ज्यादा कि वो मौत के लिए भीख मांगने लग जाते थे। अब ऐसे में इनवल्नरेबल नहीं थे यानी कि इनवल्नरेबल नहीं थे यानी कि वो भी अमर नहीं थे। ऐसा नहीं था कि उनका भी कुछ बिगाड़ा नहीं जा सकता था, उनके अंदर भी वल्नरेबिलिटी थी, उनके अंदर भी वो वीकनेस थी जिसकी वजह से वो भी बहुत बार वुंडेड हो जाते थे और वो डेथ की भीख मांगने लग जाते थे। मेरे को एग्जैक्ट मीनिंग नहीं पता है, कोई दिक्कत नहीं है, आप, आपको जितना भी जो भी मेरे को समझ में आ रहा है कि यार इनवल्नरेबल यानी कि जो वल्नरेबल ना हो, मेरे को इतना समझ में आ रहा है तो मैंने वो कर देना है। कहाँ चले गए हम, कहाँ चले गए, कहाँ चले गए, हाँ ये रहा। ठीक है, तो इतना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको नहीं पता है वल्नरेबल क्या होता है, इनवल्नरेबल क्या होता है, सेंटेंस से जो मीनिंग निकल के आ रहा है वो लिख दो। देखो आंसर कॉपी के अंदर ना जो मार्किंग स्कीम होगी, मार्किंग स्कीम के अंदर ना मल्टीपल मीनिंग्स निकले हुए होंगे, तो आप ना आराम से यहाँ पे कुछ भी अपने हिसाब से जो समझ में आ रहा है वो लिख दोगे या मैच हो जाएगा। जैसे मान लो आपको नहीं समझ में आ रहा है कि इनवल्नरेबल का क्या मतलब है, आपको इनका मतलब पता रहता है कि इन एक ऐसा प्रीफिक्स है जो किसी भी वर्ड के आगे अगर लटक, अ, अ, लग जाए, किसी भी वर्ड के आगे अगर लग जाए तो वो नॉट का मतलब न-, बनाता है, तो आपने वो लिख दिया, it means not be vulnerable. ठीक है, मेरे को नहीं समझ में आ रहा था इसका मतलब सेफ होता है, इम्यून होना होता है, स्ट्रांग होना होता है, मेरे को इतना ही समझ में आया तो मैंने यही कर दिया, it means to not be vulnerable. Vocabulary वाले क्वेश्चन को ऐसे ही करना। In 40 words, state any two ways that the Greek gods are superior to human beings. भाई 40 शब्दों के अंदर कोई भी ऐसे दो वेज बता दो जिसके अंदर हम ये प्रूव कर पाए कि ग्रीक गॉड जो है वो सुपीरियर है ह्यूमन बीइंग से।
आप देख लीजिए, यहाँ से मैं रिवर्स में चल, लेके चल रही हूँ स्लाइड, आपको जो भी अगर वेज यहाँ पर दिख रहे हैं, फिर आंसर तो मैंने डिस्कस करना ही है, यहीं पे मिल जाएगा आपको आंसर। हाँ जी, immortality, Shambhavi all the best. Immortality एक रीजन हो सकता है, और, और, और hi Gargi, hi. Mental qualification, all right, हो सकता है कि they were more beautiful and grand, stronger and taller, magical blood था, एकर था, इंटेलिजेंट थे, इमॉर्टल थे, तो इमोर्टैलिटी आ गया। वो कहीं पे भी अपने आप को ट्रांसपोर्ट कर सकते थे, इनविजिबल थे, यू नो फाइनल टेक्सचर के रोप्स पहना करते थे, टेम्पल्स उनके बनाए गए थे, क्रीचर्स उनके नाम पे सैक्रिफाइस किया जाते थे, इनफैक्ट उनको रिच गिफ्ट्स भी मिलते थे। कोई से भी दो बता देते तो काम चल जाता, पर नहीं, तुमने तो दिमाग ही यहाँ नहीं लगाना है ना। Complete the given sentence with one word. From the fact that the Greek gods punish any mortal who neglects their worship, we can infer that they are. इस फैक्ट से अगर हम देखें कि ग्रीक गॉड पनिश कर सकते हैं कोई भी मॉर्टल को जो कि उनकी वर्शिप को नेग्लेक्ट करता है, यानी कि उनकी पूजा करने से मना करता है, तो इससे हम क्या कह सकते हैं, वो लोग क्या हैं?
वो लोग वेंजफुल है, रिवेंजफुल है, इगोइस्टिकल, इगोइस्टिक है, कंसीटेड है। यार अगर मान लीजिए कोई इंसान आ, किसी भगवान की पूजा नहीं करना चाहता है या फिर वो किसी भगवान को ऑल टुगेदर मानना ही नहीं चाहता है, ऐसे में भगवान कह रहे हैं कि अरे तूने मेरी पूजा नहीं की, अभी देख मैं तेरे को पनिश करता हूँ, तो वो भगवान कह रहे उनके अंदर द्वेष की भावना आ चुकी है, ईर्ष्या की भावना आ चुकी है, बदले की भावना आ चुकी है, तो वो रिवेंजफुल है, वेंजफुल है, ईगोइस्टिक है, अपने आप को बहुत महान समझते हैं, सेल्फ ऑब्जर्व्ड है, अब्जॉर्ब्ड है, सेल्फ सेंटर्ड है, हाँ कंसीटेड है। तो ये चीज़ हम, ये वर्ड्स हम लिख सकते हैं, ये हमें इनके कैरेक्टर के बारे में पता चलता है कि अगर वो कभी किसी इंसान को इसलिए पनिश कर रहे हैं क्योंकि उनकी पूजा नहीं की जा रही है, ठीक है। Imagine that someone was born from ichor. In which of these situations would the ichor be most useful? A, a natural disaster that causes the earth to split apart, a pandemic that has been caused by a contagious virus, a war that requires transforming into another form quickly, या फिर a competitive entrance exam that is very tough to qualify for. <laughs> I think you guys, I think आप लोग डी के लिए करेंगे क्योंकि डी कर दो मैम। एक बार लीड वर्ड से लेके चलती हूँ आपको, ये पता नहीं कैसे स्लाइड रुक रही है। एक और हाँ जी, अब बताइए क्या हो सकता है? बी लग रहा है? हाँ, गॉड्स को भी एंट्रेंस एग्जाम देना होता होगा ना, ये वाला गॉड बनना है तो इसके लिए ये एंट्रेंस एग्जाम देना है। हाँ? तो कम तो नहीं है बात यहाँ पे। मेरे को बी, अच्छा बी लॉक कर दें, चलिए देख लेते हैं। B is the correct answer, a pandemic that has been caused by a contagious virus. क्योंकि देखो यहाँ पे ये डिस्क्राइब किया गया है कि अगर आप इस पोर्शन की बात करो तो इससे कभी भी आपको कोई बीमारी नहीं होगी। तो अगर इस पोर्शन से कोई जन्म लेता है या उनके वेन्स में ये पोर्शन दौड़ रहा होता है तो किसी भी बीमारी के आसपास तक नहीं, मतलब कोई बीमारी उसके आसपास तक नहीं भटकेगी, ठीक है। क्योंकि एक पैंडेमिक कंटेजियस वायरस से हुआ है तो नेचुरली इस सिचुएशन के अंदर ऐसा इंसान सर्व, ऐसा प्राणी सर्वाइव कर जाएगा। इसके साथ में नाइन्थ वाला क्वेश्चन देख लीजिए।
What does the author mean by tragic downfalls in paragraph 5? Give an example of the tragic downfall in current times in about 40 words. भाई सबसे पहले इसमें दो क्वेश्चन का आंसर करना है। पहला क्वेश्चन, भाई ये ट्रैजिक डाउनफॉल का मतलब क्या है? ट्रैजिक डाउनफॉल का मतलब है कि आप आराम से किसी चीज में मतलब बहुत अच्छा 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 करते जा रहे हो और एकदम से आकर आप नीचे गिरे हो, ठीक है, तो ये हो गया ट्रैजिक डाउनफॉल। अब आपको ये तो हो गया पहला क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन का आंसर आपको ये करना है कि आजकल की दुनिया के अंदर होता हुआ कोई ट्रैजिक डाउनफॉल आप बता दीजिए, मतलब अभी करंटली आपने ऐसा कुछ देखा हो, हाँ, तो वो बता दो। अब यार हर इंसान जो ईर्ष्या करेगा, द्वेष की भावना रखेगा, रिवेंजफुल होगा, वो, वो इंसान ट्रैजिक डाउनफॉल देखेगा। फॉर एग्जाम्पल कोई पर्सन है जो फ्रेंडशिप को तोड़ के जाता है दूसरे लोगों के बीच में क्योंकि वो ईर्ष्या की भावना रखता है, उसका भी हमेशा ट्रैजिक डाउनफॉल होगा। एक इंसान जो कोई सीरियस क्राइम, अ, करता है या फिर मान लो हम किसी दूसरे इंसान को हार्म पहुँचाने की कोशिश करते हैं, ये सारी की सारी चीजें इनमें से कोई भी एक बता सकते हो, ये सारी की सारी चीजें हमें हमारे ट्रैजिक डाउनफॉल के टुवर्ड्स लेकर जाती है। तो ट्रैजिक डाउनफॉल का मतलब होता है हमारे कर्मों के, अ, बहुत ही अगली कॉन्सिक्वेंसेस, हम गलत कर्म करते हैं तो गलत उसके परिणाम होते हैं, और ऐसे में एग्जाम्पल हो सकता है किसी के टुवर्ड्स ईर्ष्या करना, किसी को हार्म पहुँचाने के लिए अग्री करना, किसी को हार्म पहुंचाना, कोई क्राइम कमिट करना, एटसेट्रा। ऑल राइट, देखो यार, अब मेरे ख्याल से तुम लोगों को, सॉरी, अब मेरे ख्याल से तुम लोगों को, अ, थोड़ा सा, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस फील हुआ होगा। ये अभी इसी साल का आपका एडिशनल प्रैक्टिस पेपर है सीबीएसई का, आपने क्वेश्चंस का लेवल देख लिया है, आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा कंसंट्रेशन चाहिए। अगर आप थोड़ी एक्टिव रीडिंग पे वर्क करना शुरू कर दो ना तो आपको और कुछ नहीं चाहिए। और मैं बता रही हूँ आज क्लास में प्रेजेंट सारे के सारे बच्चे अगर 10 मिनट बैठकर सारी चीजें साइड में रखकर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करेंगे ना, वो ये क्वेश्चन 10 मिनट में कर पाएँगे। मतलब 20 मिनट आइडियली ये क्वेश्चन लेता है, बट आप 10 से 12 मिनट के अंदर ये कर पाओगे। आप सबके अंदर इतना कैलिबर है, आपको पता नहीं है कि अगर आप कॉन्सेंट्रेट किसी चीज पे कर लो तो आप एक्चुअली थोड़े टाइम में बहुत कुछ कर सकते हो, ठीक है। बट अगर आप यहाँ पर सोच रहे हो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करते करते साइड में फोन चल रहा है, दिमाग में 100 बातें चल रही हैं, तो अगर आपको लग रहा है कि आसानी से हो जाएगा तो नहीं होगा। एक बार आज का जो होमवर्क का क्वेश्चन है उसको 10 मिनट एक बार शांति से बैठकर करके देखना, ट्रस्ट मी आपको फील होगा कि सिर्फ एक्टिव रीडिंग की जरूरत थी, क्योंकि जिस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो इतना हाई नहीं है। तो बस एक्टिव रीडिंग की जरूरत है और आप इसको आराम से जल्दी से कर सकते हो बिना टाइम गंवाए, ठीक है। तो मेरे को पूरा भरोसा है कि आप ऐसा करेंगे और मैं आपको बिल्कुल अभी लिंक में बिल्कुल कम्युनिटी का, अ, कमेंट सेक्शन के अंदर पिन करवा दूँगी। आज भी होमवर्क मैं डाल दूँगी कम्युनिटी के अंदर, ठीक है, है ना। ऑल राइट, तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास के अंदर। थैंक यू सो मच बच्चों आज ज्वाइन करने के लिए, बड़ा अच्छा लगा आपके साथ इस क्लास को करके। देखिए मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती हूँ, इसीलिए अभी डायरेक्ट आपको होमवर्क मिल जाएगा। नीचे आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा और ये हमारी क्लास नौ बजे होती है तो नौ बजे कल भी मुझे ज्वाइन कीजिएगा। कल हम नया कोई क्वेश्चन करने वाले हैं, नया लेवल थोड़ा सा बढ़ा देंगे, है ना। All right, all right, bye bye, take care.
Hi, Merry Christmas. Okay, so what's up, कैसे हो आप लोग, क्या हाल है? हाँ, छुट्टियां चल रही है और छुट्टियों के साथ में वो छुट्टियों वाला मूड भी होता है कि यार आराम से लेट तक सोएंगे। आ, जैसे एक टाइम पर विंटर वेकेशंस होती थी वैसे विंटर वेकेशंस मनाएंगे, बट अब वो नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि बोर्ड सर पे है, ना समर वेकेशन ना winter vacation, and trust me वो वापस कभी भी दिन नहीं आने वाले हैं। So that's, uh, that's something. It's the hardest pill to swallow, but that's how it is. And excuse me for my voice and क्योंकि पूरा मेरा गला चोक है। एनीवे, uh, <clears throat> एक तो क्या होता है राइट अराउंड ये छुट्टियों वाला टाइम जो होता है, जब कोविड की, अ, लहरें आने लग जाती हैं, कोविड फैलने लग जाता है, उस टाइम पे अगर किसी का गला सोर हो जाए तो मेरे को तो ऑलरेडी आइसोलेट किया हुआ है और मैं तो वैसे ही आइसोलेट हो गई हूँ <laughs> क्लासेस को लेकर भी। मैम कॉन्फिडेंस लो है। देखो बेटा, कॉन्फिडेंस आपको Boards को लेकर, आपके किसी भी टॉपिक को लेकर तभी आएगा जब आप उस टॉपिक के लिए एक्चुअली बैठकर पेन उठाएंगे और प्रैक्टिस करेंगे। देखो मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, आपका जो दिमाग है ना उसको आप अपने हिसाब से चला सकते हो, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि यार मेरे को मेरा दिमाग बार-बार ब्लैकआउट कर रहा है, मेरे को नर्वस फील करा रहा है, या मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरे में किसी चीज़ को लेके कॉन्फिडेंस नहीं है, <clears throat> तो ऐसे में अपने दिमाग को ये फील करवाओ, ये रियलाइज करवाओ कि नहीं मेरे को ये चैप्टर अच्छे से आता है। जब आप चैप्टर सामने खोलकर बैठ जाते हो और उसके बाद में आप बस ऐसे रीड कर रहे हो, आंखों के सामने चैप्टर खुला हुआ है, उसको पूरी तरीके से एक बार पढ़ा भी नहीं है, कहीं गोवा के तो ट्रिप्स बन रहे हैं दिमाग में, तो दिमाग को खुद को पता है कि आप उसे बेवकूफ बना रहे हो और कुछ नहीं। यहीं पे अगर आप इस चैप्टर को पढ़ रहे हो, कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो, इंग्लिश ही नहीं कोई भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो, उस पर आपने किताब खोली है, आपने अपनी कॉपी खोली है, आपने कुछ सॉल्व किया है, आपको अंदर से वो जो सेटिस्फैक्शन आएगा ना कुछ करने का कि ठीक है मैंने यहाँ पर इसे सच में सॉल्व किया है, कि यार मैंने इसको यहाँ पे, अ, ये, ये एक्चुअली लिख कर देखा है, ये आंसर एक्चुअली बना कर देखा है, तो आपके दिमाग में वो कॉन्फिडेंस अपने आप बिल्ड होगा। तो जितने भी बच्चे ऐसा सोच रहे हैं कि आप पढ़ तो लिया है पर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, sample papers is the way for you. जितने पेपर्स लगाओगे ना तुम लोग, जितने पेपर्स सॉल्व करोगे उतना बढ़िया है, है ना, that is the way for you.
उसी से कॉन्फिडेंस आएगा। एक एक पेपर करके देख लो, मेरे कहने से ना सारे बच्चे जो आज क्लास में प्रेजेंट है, सिर्फ एक पेपर करके देख लो, कोई भी एक पेपर कर लो। हम सैंपल पेपर और एडिशनल पेपर तो देखो हम करा चुके, उसको छोड़कर अगर कोई भी एक पेपर कर लेते हो तो फिर तुम्हें प-, खुद पता चल जाएगा कि एक पेपर भी बैठकर सॉल्व करने से तुम्हारा लेवल जो है कॉन्फिडेंस का वो कितना बढ़ गया। आईने की तरह काम करेगा ये। Hi Prabhdeep, how are you? Hi Suhani, hi Siddharth, what's up? Okay okay okay, चलो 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 चलो। हाय उदित, मैरी क्रिसमस। मैं आपको सच बता रही हूँ आशी, मेरे साथ भी ऐसा ही होता था। मैं, मैं खुद एग्जाम में ना, जैसे अभी तक मैं मास्टर्स के पेपर लिख रही थी क्योंकि मैंने डबल मास्टर्स किया है, तो अभी तक मैं मास्टर्स के पेपर लिख रही थी। और जब मैं पेपर लिख रही थी, पढ़ाते पढ़ाते बीच बीच में जितना भी पढ़ने का समय मिलता था पढ़ के और फिर पेपर लिखने जा रही थी, तो मुझमें उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था कि मैं सच में इसमें अच्छा कर पाऊंगी, मैं अच्छा स्कोर कर पाऊंगी, मैं पेपर पास भी कर पाऊंगी। क्योंकि मेरे पास तो आप सोचिए, अ, अपनी पढ़ाई के लिए, अ, टेन परसेंट टाइम होता है, इससे ज़्यादा होता ही नहीं है पूरे दिन में। तो इस वजह से वो अंदर से आई वाज लैकिंग कॉन्फिडेंस। फिर मैंने ये किया कि ठीक है, जितना भी पढ़ना है उसके साथ में थोड़ा-थोड़ा लिख कर भी देख लेना है, स्क्रिबल करके देख लेना है, कीवर्ड्स बना के देख लेना है, पर ऐसे ही पढ़ के जाना है। तो मुझे, मुझे खुद को फील हुआ कि वो टेन परसेंट टाइम भी जो मैं दे रही थी उसके अंदर भी मेरा प्रोडक्टिविटी ज़्यादा आ रहा था और मुझे अंदर से बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील हो रहा था because I could write. All right, चलिए अब बातचीत हम लोगों ने कर ली है। एक बार ज़रूर सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। और आज हम करने वाले हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। आप में से बहुत सारे बच्चे जो हैं वो मुझे कंटिन्यूसली कह रहे थे मैम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को लेकर एक अजीब सा डर लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन नहीं हो पाएगा। और मैंने आपको बोला था कि हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्लासेस लगाएंगे, उन क्लासेस की शुरुआत आप आज से ही समझ लो। अब देखो यार, आज हम ये रीडिंग comprehension passage करने वाले हैं, पर इससे पहले कि हम इसे शुरू करें, इससे पहले कि हम ये शुरू करें, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ ऐसी बातें जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, ये अब क्लास का वो वाला पार्ट है जो कोई भी बच्चा मिस नहीं कर सकता है, ये बिल्कुल मिस नहीं करना है, अच्छे से एक एक बात सुननी है। और अगर आपके बाकी फ्रेंड्स इस क्लास को मिस कर दे रहे हैं तो प्लीज़ उनको भी बुला के लेके आ जाओ। Call everyone.
Call everyone. Ma'am जितने सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे उतना कॉन्फिडेंस लेवल अप होगा। जी हाँ, और मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि जिन भी बच्चों को ऐसा लग रहा है कि मेरे से तो इंग्लिश के सैंपल पेपर सॉल्व नहीं हो रहे हैं और मुझे तो अकेले तो बिल्कुल भी नहीं हो पा रहे हैं, आप चिंता मत करो। मैंने आपको बताया था कि ये जो बैटल है आपकी, आपके अकेले की नहीं है, ये मेरी भी है साथ में। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है तो हम साथ मिलके सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे, पर करना है, अब हम लोग पीछे नहीं हटेंगे, ठीक है। चलिए, तो रीडिंग comprehension passage की बात हम आज करने वाले हैं बच्चों। आज है हमारा सेक्शन ए का क्लास, ठीक है, सेक्शन ए का क्लास है बच्चों। सेक्शन ए के अंदर आपको दो क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, एकदम पेशेंटली सारी बात सुनेंगे। दो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब ये जो दो क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं बच्चों, इनका टाइप ऑलरेडी डिसाइडेड है, ठीक है। <clears throat> इनका टाइप जो है वो ऑलरेडी डिसाइडेड है। पहले टाइप के क्वेश्चन जो इसके अंदर पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं। कौन से क्वेश्चन होते हैं बच्चों? डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस। मैम प्लीज कुछ बता दो। हाँ आप चिंता मत कीजिए, अलग-अलग तरीके की सीरीज चलती रहेगी, अब आपको एग्जाम तक पहुंचा के ही आएंगे, ठीक है, आप टेंशन मत लो। ये सब फेयर नोटबुक में लिख लीजिए, लिख लीजिए। आपको बता दे रही हूँ, आज की क्लास अटेंड कर ली है तो इसके बाद में कभी भी सर्च नहीं करना पड़ेगा how to solve reading comprehension. Descriptive question एक तरफ है, दूसरी तरफ आपसे जो पूछे जाते हैं वो है फैक्चुअल क्वेश्चंस। हाँ जी बच्चों, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस कौन से क्वेश्चंस होते हैं? ये डिस्क्रिप्टिव भी हो सकता है, नैरेटिव भी हो सकता है, लिटरेरी भी हो सकता है बाय द वे, ठीक है। ये नैरेटिव भी हो सकता है और लिटरेरी भी हो सकता है। अब ये वाले कौन से क्वेश्चंस होते हैं? ये वो क्वेश्चन है जिसके अंदर किसी बारे में डिस्क्रिप्शन दे दिया। फॉर एग्जाम्पल, आगरा का ताजमहल जो है वो विश्व प्रसिद्ध है, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में जाना जाता है, पूरे वर्ल्ड में जाना जाता है। तो अब हमने क्या किया, अरे अपने आप ही क्लास बंद हो गई है। हाँ जी, तो अभी हमने उसका क्या किया, आपके लिए पूरा एक डिस्क्रिप्शन बना दिया, भाई ताजमहल किसने बनवाया था उससे लेकर आज तक की उसकी स्थिति के बारे में आपको बता दिया। वो वाला जो आपका पैसेज बनकर आएगा उस पैसेज को हम डिस्क्रिप्टिव पैसेज कहेंगे। क्या कहेंगे? Descriptive passage. दूसरे तरीके का पैसेज होता है नैरेटिव पैसेज। अब ये जो नैरेटिव पैसेज होता है, ये नैरेटिव पैसेज वो होता है जिसके अंदर कोई नरेशन कर रहा होता है। जैसे मैंने आपको बताया, आपको पता है एक बार की बात है, मैं कश्मीर गई थी और फिर वहां पे ऐसे हुआ, मैंने एप्पल्स देखे, हाँ तो ऐसे करके मैंने आपको पूरा का पूरा नरेशन दिया।
व्हाट्स हैपनिंग? ठीक है, तो मैंने आपको अपना पूरा नरेशन दिया, पूरा स्टोरी नरेट किया आपके लिए। तो ये क्या है? ये है नैरेटिव पैसेज। अब ये क्या बन जाएगा? नैरेटिव पैसेज। अब आता है आपका लिटरेरी पैसेज, जिसके अंदर कोई तो लिटरेचर का पार्ट आपको यहाँ दिया जाता है, कोई पोअम आपको दे दी जाएगी, हो सकता है कि कोई प्रोस का सेक्शन आपको दे दिया जाएगा, या फिर आपको कोई भी, आप मान सकते हैं कि कोई बड़े से राइटअप का एक्सर्प्ट यहाँ पर दे दिया जाएगा। तो इस तरीके के पैसेजेस यहाँ पर इस वाले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर वन में होते हैं। बच्चों क्वेश्चन नंबर टू के अंदर फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्या होते हैं बच्चों ये फैक्चुअल क्वेश्चंस? ये फैक्चुअल क्वेश्चंस का मतलब ये है कि यहाँ पर आपसे जो सवाल पूछे जाएंगे वो किन्हीं तथ्यों पे डिपेंडेंट होंगे। इसका मतलब है कि आपसे जो सवाल यहाँ पूछे जाएंगे उनको बैक करने के लिए, यानी उनको सपोर्ट करने के लिए पीछे कोई ना कोई रिपोर्ट हो सकती है, कोई सर्वे हो सकता है, या फिर कोई आप मान सकते हो कि आ, कोई क्वेश्चनर हो सकता है। तो बेसिकली कुछ भी, कोई भी ऐसी चीज है पीछे जो कि हमें नंबर्स देती है, जो हमें बताती है आ, आ, किसी भी पॉइंट के यू नो कोई भी डिस्कशन के बारे में। फॉर एग्जाम्पल, मैंने सर्वे करवाया कि इंडिया के अंदर कितने लोग चाय पीना पसंद करते हैं, तो मुझे पता चला कि इंडिया में डिफरेंट डिफरेंट हिस्सों में लोग अलग-अलग तरीके की चाय पीना पसंद करते हैं और इतना परसेंटेज ऑफ लोग जो है वो चाय पीना पसंद करते हैं, जबकि दूसरे परसेंटेज ऑफ लोग हैं जो कॉफी पीना पसंद करते हैं। अब ये मैंने सर्वे करवाया, लोगों से पूछा, एक टेबल बनाई, एक पूरा का पूरा फैक्ट, फैक्चुअल मैं कह सकती हूँ डेटा रिप्रेजेंटेशन बनाया, और फिर मैंने क्या किया, उसको अपने रिपोर्ट के अंदर लिख दिया कि भाई मैंने ये सर्वे करवाया था, उसमें हजार लोगों से पूछने पर मुझे पता चला कि 600 लोग इंडिया के अंदर चाय पीते हैं और 400 लोग कॉफी पीते हैं। दैट मीन्स 60% लोग चाय पसंद करते हैं, 40% लोग कॉफी पसंद करते हैं। अब मैंने क्या किया, मैंने उसको पूरा रिपोर्ट में बनाकर आपको पैसेज बनाकर दे दिया। अब ऐसे वाले जो क्वेश्चंस होते हैं उन्हें हम फैक्चुअल क्वेश्चंस कहते हैं, जहां पर आपके सामने ऐसी ही रिपोर्ट तैयार कर दी जाती है, दे दी जाती है और उसमें से सवाल पूछे जाते हैं। मैम इन दोनों में से सबसे आसान वाले क्वेश्चंस कौन से होते हैं? देखो यार, यहाँ पर ये आपके रीडिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको इनमें से कौन सा आसान लगने वाला है। अगर आप यहाँ पे यू नो कोई भी चीज आ, आ, कही हुई का अच्छा इंटरप्रिटेशन निकाल लेते हो, कोई किसी ने कुछ कहा है आप उसे अच्छे से समझ सकते हो, अच्छा इंटरप्रिटेशन, अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर लेते हो, तो आपके लिए डिस्क्रिप्टिव, नैरेटिव और लिटरेरी पैसेजेस जो होंगे वो बहुत ज्यादा आसान होने वाले हैं, क्योंकि इनमें से पूछे जाने वाले क्वेश्चन जो होते हैं वो थोड़े टेढ़े पूछे जाते हैं।
जबकि अगर आपको नंबर्स पसंद है, आप जल्दी से पैसेज में से नंबर्स ढूंढ लेते हो, आप जल्दी से पैसेज में से आंसर ढूंढ के निकाल लेते हो, तो आपके लिए ये फैक्चुअल क्वेश्चंस आसान होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ जो मामला है, जो थोड़ा टिपिकल, थोड़ा टफ, थोड़ा क्रिटिकल मामला है, वो सिर्फ और सिर्फ पैसेज का है, जिसमें नंबर देखकर बच्चे एकदम से एकदम ऐसे हो जाते हैं। अदरवाइज, अदरवाइज यहाँ पे क्वेश्चन एकदम डायरेक्ट पूछे जाते हैं, तो डायरेक्ट क्वेश्चंस आपसे यहाँ पर पूछे जाने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर मैंने बता दिया कि कौन-कौन से बच्चों को इनमें से कौन सा आसान लगने वाला है। मैम दोनों में चॉइस आएगी क्या? चॉइस नहीं आएगी, दोनों क्वेश्चंस आपको यहाँ पर करने हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आखिरकार इनमें से क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। बच्चों एक टाइम था जब इनमें से केवल एमसीक्यूज पूछे जाते थे, पर अब आपको यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यानी एमसीक्यूज भी पूछे जाएंगे और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। मतलब आपको यहाँ पर, अ, क्या दिया जाएगा, ऑप्शंस भी दिए जाएंगे और आपको उनमें से सेलेक्ट करना होगा। एक नंबर के क्वेश्चन होंगे वो, ठीक है। दूसरे आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए जाएंगे। सब्जेक्टिव क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें अलग-अलग चीजें आ सकती है, जैसे मान लीजिए कोई फिल इन द ब्लैंक आ गया, ठीक है, फिलअप्स आ गए मान लीजिए, मान लीजिए कि कोई क्वेश्चन आ गया जिसको आपको आंसर करना है चालीस शब-, चालीस शब्दों में, फोर्टी वर्ड्स वाले क्वेश्चन आ गए, ठीक है। कुछ हद तक कभी-कभी आपको यहाँ पर मैच द फॉलोइंग भी देखने को मिल सकता है, just don't get surprised, okay. आपको मैच द फॉलोइंग भी देखने को मिल सकता है, बट मैच द फॉलोइंग ज्यादातर एमसीक्यूज में फॉल करेगा, बहुत कम यहाँ पर फॉल करता है। इसके अलावा आपको एनालॉजीज देखने को मिल सकती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो आपको यहाँ पर ये ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनमें ऑप्शंस नहीं दिए होंगे, ठीक है। ये मोस्टली एमसीक्यूज में फॉल करता है, बट हम यहाँ पर भी इसको लिख ले रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस वाले जो हैं वो आपके यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये तरीके के क्वेश्चन आपके यहाँ पूछे जाएंगे। ये दोनों नंबर में होंगे, ये एक मार्क का भी होगा और दो मार्क का भी होगा, ठीक है। तो आपको ये दोनों में पूछे जाएंगे। आई एम सॉरी, ये एक नंबर में पूछे जा सकते हैं, दो नंबर में पूछे जा सकते हैं। अगर सिर्फ एक शब्द से फिल करना है तो एक नंबर में आ जाएगा। चालीस चालीस शब्दों के अंदर लिखना होगा तो कभी-कभी ये दो नंबर में भी पूछे जा सकते हैं, नहीं तो एक नंबर तो आपको पूछा जाएगा ही जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये आपके, आ, ये मैं कह सकती हूँ कि इस तरीके का आपके क्वेश्चंस का स्ट्रक्चर रहेगा इनमें से। चलिए अब आ जाते हैं हम लोग इस बात पे कि आखिरकार हम लोगों को डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस कैसे शुरू करने चाहिए। हमें अगर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है, हमारे डिस्क्रिप्टिव, हमारे नैरेटिव, हमारे लिटरेरी क्वेश्चंस जो होते हैं, इन क्वेश्चंस को मैम हमें कैसा कैसे सॉल्व करना चाहिए।
बच्चों ये वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, ये वाले क्वेश्चन में सबसे पहली बात आपको यहाँ ये समझनी पड़ेगी कि इनमें क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्या होता है? क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आपको यहाँ पर किसी चीज का डिस्क्रिप्शन दे दिया, मान लो कोई कहानी नरेट कर दी या कोई पोअम या कोई लिटरेरी पीस आपको उठाकर दे दिया, तो उसमें से आने वाले जो क्वेश्चन है वो ज्यादा टेढ़े होने वाले हैं। इसमें से और कुछ आपको नहीं उठाना है। अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन अच्छे से चमक गए तो आप आसानी से यहाँ से अपना आंसर ढूंढ सकते हो और अपने आंसर्स निकाल सकते हो। तो इसमें क्योंकि क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्वेश्चन ज्यादा टेढ़े होते हैं, तो हमें हमेशा क्वेश्चंस पे एम्फेसाइज करना चाहिए, फोकस करना चाहिए। अब क्वेश्चन पे फोकस करने की बात जब मैं कहती हूँ तो सारे बच्चे पता है क्या करते हैं, सबसे पहले कोई भी पैसेज लेते हैं और उस पैसेज में क्वेश्चन रीड कर डालते हैं कि चलो भाई मैम ये वाला पैसेज ले लेता हूँ और इस पैसेज के अंदर मैंने क्या करना है, यहाँ पर आई एम सॉरी, यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस रीड कर लेने हैं। अब बच्चों एक टाइम ऐसा होता था जब ये बहुत आसान क्वेश्चन पूछा जाता था, यहाँ पे बहुत आसान क्वेश्चंस पूछे जाते थे, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते थे जिन्हें रीड करके, ऑप्शंस रीड करके शायद बिना पैसेज पढ़े आप आंसर कर सकते थे, या फिर अगर आप फटाक से इस क्वेश्चन को पढ़ के पैसेज में जाएँगे तो वहाँ आपको सामने परोसा हुआ मिलता था आंसर कि ये लो, ये रहा आपका आंसर परोसा हुआ, और आप वहाँ से फटाफट से आके यहाँ पर टिक कर देते थे। पर अब आप क्वेश्चन का अगर लेवल देख रहे हैं तो ऐसा लेवल आपको पूछा जा रहा है ना तो सिर्फ आपको पांच, पांच ऑप्शंस, पांच स्टेटमेंट यहाँ पर दिए हैं, उनसे बनने वाले चार अलग ऑप्शन भी है। इमेजिन करो अगर आपने इस तरीके के क्वेश्चंस की ज्यादा प्रैक्टिस नहीं की तो एक एक क्वेश्चन पांच पांच मिनट खाएगा, और अगर एक एक क्वेश्चन पांच पांच मिनट खाने लग गया तो ये पूरा रीडिंग comprehension passage आपका इतना समय बर्बाद करने वाला है कि इंग्लिश का पेपर जो कि सब लोग कहते हैं छूटेगा। इसीलिए आपको हमेशा इसे एक अच्छी ट्रिक से करना है, डायरेक्ट क्वेश्चन पे जंप ना करके हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहली चीज हम करने वाले हैं स्किमिंग। ठीक है, अब हम सबसे पहली चीज क्या करने वाले हैं, हमें पता है क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए इनको पूरी तवज्जो देते हुए हमारा स्टेप नंबर वन क्या होगा, स्किमिंग। ठीक है, आपको यहाँ पर पैसेज की स्किमिंग करनी है। पैसेज की स्किमिंग पता है क्या होती है, वो या वो होता है ना कि एग्जाम से पहले जस्ट अगर आपको नोट्स कुछ रिवाइज करने के लिए मिल जाते हैं तो आप फटाफट से अपनी आँखों को एकदम स्कैनर बना लेते हो, एकदम नोट्स आपके सामने हो गए और पूरा वो एकदम आपका आंखें आंखें नहीं स्कैनर बन चुकी होती है, उनमें क्या क्या लिखा होता है एग्जैक्टली आपको पता होता है। वही करना है यहाँ पे। पैसेज की स्किमिंग का मतलब है कि जब भी आप ये वाले क्वेश्चंस करेंगे तो आप पैसेज को यहाँ से शुरू कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ से आपने पैसेज शुरू किया, तो ये जो पैसेज है इसका फर्स्ट पैराग्राफ जो है, इस फर्स्ट पैराग्राफ को आपने थोड़ी शिद्दत से रीड किया, क्योंकि यहीं पे क्या होता है, पता चलता है कि यहाँ पे एक्चुअली कोई भी जो ऑथर है वो अपने थॉट्स की फाउंडेशन रखता है। ऐसे कहीं से भी तो थॉट नहीं लेके आ जाएगा ना, तो अपने थॉट्स की फाउंडेशन फर्स्ट पैराग्राफ में रखी जाती है। तो फर्स्ट पैराग्राफ को अच्छे से रीड किया और रीड करके फिर फॉलोइंग पैराग्राफ्स को एकदम आंखों से बस यूं ही निकाल लिया कि अच्छा यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है। एंड देन उसके बाद में लास्ट वाले पैराग्राफ पे आ गए, यहाँ पर अच्छे से रीड किया, क्योंकि कंक्लूजन के अंदर ऑथर्स यूजुअली क्या करते हैं, कंक्लूजन के अंदर अपना सारी बातें जो उन्होंने कही हुई है उसको सम अप कर देते हैं। तो इसीलिए ये भी बहुत ज्यादा कंक्लूजन्स भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर क्या सीखा, मैंने सीखा कि मुझे यहाँ पर जो स्किमिंग करनी है उसका मतलब ये है कि मेरे को पैराग्राफ नंबर वन अच्छे से रीड करना है, रीड पैरा वन, ठीक है, मेरे को पैराग्राफ नंबर वन अच्छे से रीड करना है, मेरे को पैराग्राफ, मेरे को लास्ट पैराग्राफ भी अच्छे से रीड करना है। ये दोनों पैराग्राफ से मुझे पैराग्राफ वन से फाउंडेशन मिल जाएगी, मेरे को पता चल जाएगा कि आखिरकार ये जो पैसेज है ये किस बारे में है, और लास्ट पैराग्राफ से मुझे इसका थीम, मुझे इसका कंक्लूजन मिल जाएगा कि इस पूरे पैराग्राफ में आखिरी नतीजा क्या निकला, तो वो मेरे को यहाँ पर मिल जाने वाला है। तो अभी मेरे लिए ये दोनों चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके डिस्क्रिप्टिव, नैरेटिव और लिटरेरी पैसेजेस में। ये रीड कर लिया, बीच के पैराग्राफ्स को आंखों से निकाल लिया, ठीक है, ये होती है मेरी स्किमिंग। अब स्किमिंग करने के बाद में मैं जाऊंगी मेरे नेक्स्ट स्टेप पे, स्टेप नंबर टू। तो जब मैंने ये कर लिया है तो अब मैं जाती हूँ मेरे क्वेश्चन पे। नाउ रीड क्वेश्चन केयरफुली। बच्चों, क्योंकि मैं बता चुकी हूँ कि यहाँ पे क्वेश्चन ज्यादा महत्वपूर्ण है, तो आपको क्वेश्चन एकदम अच्छे से पढ़ना है। रीड क्वेश्चन केयरफुली। तो आपको यहाँ पे बड़े ही ध्यान से क्वेश्चन को रीड करना है। क्वेश्चन को ध्यान से रीड करने का क्या तरीका है मैम? हम तो बस क्वेश्चन को सामने रख देते हैं और रीड कर लेते हैं, यही होता है क्वेश्चन को रीड करना, और क्या नहीं बच्चों। जब भी हम क्वेश्चन को रीड कर रहे होते हैं तो क्वेश्चन में हम लोगों को कुछ कीवर्ड्स, कुछ की फ्रेजेस देखने को मिलते हैं और वही हमारे आंसर्स को निर्धारित, यू नो, डिसाइड करते हैं, इंपैक्ट करते हैं। तो हम जैसे इस क्वेश्चन को रीड कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि ये क्वेश्चन इलिप्सिस से शुरू हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ये जरूर पैसेज से लिया हुआ है, टेक्सचुअल क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को हमने रीड किया, they are shown as flawed beings who do not always act like gods. अब ये मेरे को पता है कि पैराग्राफ वन से आया हुआ है। That's so kind of CBSE कि उन्होंने पैराग्राफ वन लिखा है। अगर वो पैराग्राफ वन नहीं लिखते तो ये जो है ये मुझे खुद जाकर पैराग्राफ में ढूंढना पड़ता कि कौन से पैराग्राफ से ये लाइन उठकर आई है। अब इसके बाद में आएगा मेरा मेन क्वेश्चन। ये कहता है which of these are examples of the above statement. मतलब ये जो स्टेटमेंट है इनमें से कौन सा इसका एग्जाम्पल है। बच्चों अब मेरे को जो मोटी मोटी बात यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चन में समझ आई है वो ये है कि ऊपर मुझे एक स्टेटमेंट दे दी गई है और उस स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए, उस स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए मेरे को पाँच पॉइंट्स दिए हुए हैं, पाँच स्टेटमेंट्स दी हुई हैं। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इसको प्रूव करती है, इसके एग्जाम्पल्स बनती है, मुझे वो डिसाइड करना है। अब बच्चों यहाँ पर मैं इन पाँचों स्टेटमेंट्स को अच्छे से रीड कर देने वाली हूँ, क्योंकि इनमें से कौन सी इसकी एग्जाम्पल बनती है, इनमें से कौन सी वो स्टेटमेंट होगी, वो मुझे पैराग्राफ में मिलने वाला है। पहले इनको रीड कर लूँगी ताकि मैं जब पैराग्राफ में जाऊँ अपना आंसर ढूँढने के लिए तो मुझे पता हो कि मैं क्या ढूंढ रही हूँ। आप क्या करते हो, आप जल्दी से इसको रीड किया, इसको रीड किया, फिर रीड किया। God's getting attached and falling in love, God's punishing mortals for their wrongdoing, God's showing kindness and compassion to all, God's deceiving everyone for their personal gain, God's killing a mortal out of jealousy and insecurity. अब आपने इसको यहाँ पर क्या कर दिया, बस ऐसे फटाफट से रीड करके नाउ आप चले गए हो आपके पैसेज के अंदर और आप बस ढूंढ रहे हो, क्या ढूंढ रहे हो पता नहीं है। हमें पता है कि हमें स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए एग्जाम्पल ढूँढने हैं, तो स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए एग्जाम्पल ढूँढने हैं। तो मैं पहला वाला स्टेटमेंट रीड करती हूँ, मेरे को दिखता है word attached falling in love. दूसरा वाला स्टेटमेंट देखती हूँ पनिशिंग मॉर्टल्स, ठीक है। तीसरा kindness and compassion to all, चौथा डिसीविंग एवरीवन, ठीक है। पांचवा killing a mortal out of jealousy and insecurity. अब बच्चों ये सारे शब्द जो मैंने रीड करते हुए इस, इस क्वेश्चन को स्कैन करते हुए अंडरलाइन किए हैं, ये सारे शब्दों को मैं कहती हूँ लीड वर्ड्स। क्या कहती हूँ? लीड वर्ड्स। ये मेरे को रास्ता दिखाने का काम करते हैं, ये मेरे लिए रास्ता लीड करने का काम करते हैं। ये वो शब्द है जिन शब्दों के आसपास या फिर ये खुद यही शब्द जो है मुझे पैसेज में मिलने वाले हैं और मुझे एक्यूरेट आंसर देने वाले हैं। ये शब्द मेरे दिमाग के अंदर होने चाहिए जब मैं पैराग्राफ वन में जाऊँ। तो अगर मैं अब पैराग्राफ वन में जाती हूँ, ठीक है, तो मेरे पैराग्राफ वन के अंदर मेरे दिमाग में वो सारे शब्द हैं। अब मैं पैराग्राफ वन में ढूंढूँगी।
Apollo, the Greek god of music and healing, always maintained that he was greatest musician in the world until the Marsyas, who was part animal and part human, played the flute. Apollo's jealousy and insecurity, मेरे को नहीं अभी कोई कंक्लूजन लेना है, मेरे को सिर्फ जो मेरे को वहां पर मिला था मैं वो ध्यान में रखती हुई चल रही हूँ। Drove him to eventually slay uh, Marsyas uh, so that his status as the greatest musician remained unchallenged. One's usual imagination of a god is being who is all knowing in a pure uh, and pure in every intention. What makes Greek gods interesting is that they are shown as flawed being who do not always act like gods. अब यहाँ पर हम लोगों ने ये कहीं ना कहीं वहां पर पढ़ा हुआ था, ये स्टेटमेंट पढ़ी हुई थी। पैराग्राफ हमारे सामने है, पैराग्राफ वन हमारे सामने है, जस्ट अ मिनट, ठीक है, पैराग्राफ वन हमारे सामने है और हमारे ऑप्शंस सीधा पैराग्राफ टू के अंदर हम आ चुके हैं, ये देख लीजिए। पैराग्राफ टू थ्री में देख लीजिए, कहीं पर भी अगर आपको आपके लीड वर्ड्स देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि सामने वाले ने कह दिया कि मैंने मेरी स्टेटमेंट पैराग्राफ वन से ली है, अब तुम एग्जाम्पल कहीं पर भी ढूंढो, मेरे को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कहीं पर भी अगर आपको वो सारी पार्ट्स देखने को मिल रहे हैं जो हमने रीड किए थे, जो हमने मार्क किए थे, तो बस वहीं रुक जाना। देख लीजिए कहीं पर भी आपको ऐसा दिख रहा है, जस्ट वेट एंड रीड, है ना। अब जब हमें यहाँ पर हमने ये स्किम करके देख लिया है, हमने पैराग्राफ वन एकदम अच्छे से पढ़कर देख लिया है, तो अब मेरे पास में ये जो एग्जाम्पल है इसको प्रूव करने के लिए कि या, यहाँ पर अगर हम ग्रीक गॉड्स की बात करें तो वो और कोई नहीं, फ्लॉड बीइंग्स हैं जो कि हमेशा भगवान की तरह एक्ट नहीं करते हैं। तो ये कौन सा वाला पार्ट है जो बताता है, कौन सा वाला इनमें से एग्जाम्पल है जो ये बताता है कि ग्रीक के भगवान ग्रीक के भगवान की तरह नहीं, किसी इंसान की तरह एक्ट करते हैं। अब मेरे पास मैं अपने ऑप्शन पे जाऊंगी। अब मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है, एलिमिनेशन का। मैंने लीड वर्ड्स लोकेट किए, ये सारे मेरे वर्ड्स थे जो मेरे को मिलने वाले थे पैसेज के अंदर, मैं उससे पैसेज अच्छे से रीड कर पा रही थी। इसके बाद में मैं गई पैसेज में, मैंने पैसेज रीड किया, मुझे कुछ चीजों का अंदाजा लगा, मेरे को पता चला कौन कौन से एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। I came back to question. अब मैं ऑप्शंस देख रही हूँ। अब इन ऑप्शन में से मैं कभी भी करेक्ट ऑप्शन नहीं ढूंढूंगी, मैं इनकरेक्ट ऑप्शंस को एलिमिनेट करूंगी, तब जाकर मैं सबसे बेस्ट आंसर पे पहुंचूंगी। ठीक है, तो मेरे को ये नहीं करना है कि सी क्यों आंसर हो सकता है, मुझे ये करना है कि ए आंसर क्यों नहीं हो सकता। तो जब मैं ये फाइंड आउट करती रहूंगी कि ए क्यों नहीं हो सकता, बी क्यों नहीं हो सकता, डी क्यों नहीं हो सकता, तो मैं अपने आप सी पर लैंड कर जाऊंगी। ठीक है, तो मैं अपने आप सी पर लैंड कर जाऊंगी। तो यहाँ पर ये जो ऑप्शंस ऐसे दिए हुए होते हैं, या कभी भी आप जब एमसीक्यूज करो तो आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, एलिमिनेशन, कि आपने यहाँ पर जो भी आप एमसीक्यूज कर रहे हो उसके अंदर ऑप्शंस को, रॉन्ग ऑप्शंस को एलिमिनेट किया एंड लास्ट में जो बचा वो आपका करेक्ट ऑप्शन था। जैसे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा C, only one, four and five। ठीक है, the description in one, four, five exemplify the given statement as they show gods as flawed and behaving like a human being या human might। ठीक है, human being might। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर फर्स्ट वाला gods getting attached and falling in love, इसके बाद में फोर्थ वाला gods deceiving everyone for their personal gain। ठीक है, और इसके बाद में फिफ्थ वाला gods killing a mortal out of jealousy and insecurity। ये तीनों चीजें ऐसी हैं जो आमतौर पर इंसान करते हैं, भगवान नहीं। भगवान को माना ही नहीं जाता है ये सब करने के लिए। भगवान तो हम सबसे ऊपर है, परे है, और इसीलिए वो हम सबके लिए न्याय करते हैं, ना कि इस तरीके से आउट ऑफ जेलेसी किसी को भी मार दिया, ऐसा है ना, वो कभी नहीं करते। तो ये तीनों चीजें ये शो करती है कि ये ज्यादा ह्यूमन बीइंग्स करते हैं ना कि भगवान, और इस पॉइंट को ये प्रूव करता है। मेरे लिए C will be the correct answer. Okay, ऐसे आपको ये वाले क्वेश्चन जो हैं वो करने रहेंगे। तो हमारे स्टेप्स पे अगर हम वापस जाकर उन स्टेप्स को लोकेट करें तो स्टेप नंबर टू हमारा क्या हो जाता है, क्वेश्चन को रीड करना। स्टेप नंबर थ्री हो जाएगा, जब मैं क्वेश्चन को रीड करूंगी तो मैं लीड वर्ड्स को मार्क करूंगी। ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, मार्क करूंगी लीड वर्ड्स। अब आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि मैम हम लोगों को तो लीड वर्ड्स क्या कुछ एक पेन भी लगाने के लिए नहीं देते हैं एग्जाम में, तो हम क्या करें? एक पेंसिल लेकर जाना, जो नॉर्मल वाली पेंसिल होती है वो पीछे से यूजुअली थोड़ी सी शार्प होती है, ऐसे गोल उसका सर्कल जो बना हुआ होता है, आप उसे उल्टा पकड़कर और फिर पेपर को रीड करना, वो कोई छाप नहीं छोड़ेगी, बट कहीं ना कहीं आप जब उसको ऐसे ऐसे मार्क करोगे तो वो थोड़ा एनग्रेव कर देगी पेपर के अंदर and that will be easily visible. तो आप आराम से देख सकते हो कि कहाँ पर क्या चीज़ आपने मार्क करी थी। वो आपके डिस्क्वालिफिकेशन में भी नहीं आएगा and it will help you understand, remember कि आपने क्या मार्क किया था। तो आपने लीड वर्ड्स को क्या कर दिया है, लीड वर्ड्स को यहाँ पर मार्क किया जैसे कि हमने वहां पर किया था। Now will go back to the question, जैसे कि हम लोग ने ऑलरेडी अभी करके देखा है। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप होगा go back to the question, और क्वेश्चन में जाकर अब मैंने क्या करना है, मेरे आंसर्स मेरे मैंने रीड करना है, मैंने देखना है कि कौन से ऑप्शंस हो सकते हैं, और मेरा नेक्स्ट स्टेप होगा एलिमिनेट करना रॉन्ग ऑप्शंस को। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप मेरा क्या होगा, step number five, eliminate the wrong options.
तो एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करूंगी, रॉन्ग ऑप्शंस हटाऊंगी, जो बच जाएगा वो मेरे पास आंसर बच जाएगा, उसके अलावा और कुछ है ही नहीं। ठीक है, तो एलिमिनेशन मेथड से फिर फाइनली मेरा जो आंसर है वो सामने आ जाएगा। अब बच्चों यहाँ तक जो है, यहाँ तक ये जो है, go back to the question, यहाँ तक आपके जो सब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन होते हैं वहां स्टेप्स सेम होते हैं। ठीक है, यहाँ तक आपके सारे स्टेप्स जो है वो सेम होते हैं। यहाँ एमसीक्यूज के अंदर आपको एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करना होता है, एमसीक्यूज के अंदर एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करना होता है, बट जब भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है तो वहां अलग स्थिति होती है। तो चलिए एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं वैसा, तो हमें पता चल जाएगा कि स्टेप फाइव सब्जेक्टिव में क्या होगा। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा जो सब्जेक्टिव हो, जैसे ये रहा। ठीक है, अब हम लोग ये वाला क्वेश्चन देखेंगे, सॉरी मिनट, जैसे ये रहा, ये वाला क्वेश्चन देखो, 40 वर्ड्स में इसको आंसर करना है। What is ironic about Apollo being the one who slays Marsyas? Answer in about 40 words. अब बच्चों ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें भी हमने सेम स्टेप करने हैं। हमने क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना है, रीड करके हमने मार्क करने हैं लीड वर्ड्स, हमने मार्क करने हैं लीड वर्ड्स। लीड वर्ड्स क्या है यहाँ पे? Ironic. Apollo being the one who slays Marsyas, Apollo slays Marsyas, ये मेरे लीड वर्ड्स हैं, ये मेरे को रास्ता दिखाएंगे, ये मुझे बताएंगे कि कौन से पैसेज में मुझे रुकना है, कौन से पैराग्राफ में मुझे रुकना है और कहां मुझे मेरा आंसर मिलेगा। अब मेरे को ये तीनों चीजों को ध्यान में रखते हुए पैसेज में जाना है और पैसेज में जाकर जहां पर भी ये लिखे हुए हैं वहां रुककर इसका आंसर खोजने की कोशिश करनी है। ये है मेरा नंबर वन काम जो मुझे अभी करना है। ठीक है, तो मैं गई पैसेज में, ठीक है, ये मैं पैसेज में आ चुकी हूँ। यार एक तो इसको उठाकर हम रख देते हैं। अब देखो यहाँ पर आप रीड कर लो, आपको कहीं पर भी वो दिखे, आपके लीड वर्ड्स दिखे तो बस वहीं रुक जाना। अगर हम हमारे लीड वर्ड्स की बात करें, दूसरे पेन से मार्क कर ले रही हूँ, यहाँ पर मेरे को दिख रहा है स्लेज मार्सिया, ये मुझे देखने को मिल रहा है। क्या पैराग्राफ वन में, अब मैं डिसाइड करूंगी क्या पैराग्राफ वन के अंदर मैं आयरॉनिक, वो आयरॉनिक शब्द को जस्टिफाई कर सकती हूँ? पैराग्राफ वन में क्या मैं वो आयरनी ढूंढ सकती हूँ जिसे मैं बाद में चालीस शब्दों के अंदर लिख कर देने वाली हूँ आंसर में? अगर नहीं तो we will keep finding in paragraph two. ठीक है, पैराग्राफ टू, थ्री, फोर, फाइव, ओके। अब इसके अंदर जब मैंने यहाँ पर ये सारे के सारे रीड कर लिए, मेरे को मेरे पास ऑलरेडी मेरे को पता था कि मेरा डायरेक्शन मुझे यहाँ पर दिया हुआ है, अब मेरे पास ये रीड हो गया, तो मेरे को अब केवल और केवल क्वेश्चन पे फोकस करना है और अब मेरे को क्या करना है, उसका डिस्क्रिप्शन जो है चालीस शब्दों में लिखना है। अब बच्चों यहाँ पर जब हम सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कर रहे होते हैं, एक सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि जब मैंने यहाँ पर पहली बार पैसेज के अंदर, पहली बार पैसेज के अंदर स्लेज मार्सियास देखा तो मेरे को पता चल गया कि यहाँ पे मेरे को मेरा आंसर मिलेगा। ये देखते ही बच्चे खुश हो जाते हैं और पैराग्राफ वन पूरा का पूरा छाप देते हैं, पूरा का पूरा पैराग्राफ वन, या फिर वो जो लाइन है वो लाइन पूरी की पूरी लिख देते हैं और उन्हें लगता है कि इसमें आराम से एक नंबर दो नंबर जितने भी मार्क्स का क्वेश्चन होगा मुझे उतने मार्क्स मिल जाएंगे क्योंकि मैंने तो आंसर कर दिया। बच्चों आपको डिट्टो वो कॉपी नहीं करना है, वहां से आपको आपका आंसर बनाना है। वो आपको हेल्प करेगा पैराग्राफ वन जहां पर हमने इसको लोकेट किया, वो आपको हेल्प करेगा आंसर बनाने में। आप एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड वो कॉपी कर लोगे तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन में नंबर नहीं मिलने वाले हैं। तो मेक श्योर कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आए आप जाइए पैसेज में, पैसेज में जाकर वहां पर उसे लोकेट कीजिए, जो मेन वर्ड है जिसके अराउंड मेरा आंसर यू नो रोटेट करेगा, वो मेन वर्ड के अराउंड मेरे को कुछ पॉइंट्स वहां ढूंढने हैं और अब अपने शब्दों के अंदर उसे लिखना है। कम से कम, मतलब ऐसा है कि अपने शब्दों के अंदर लिखना है, कम से कम कोई लिमिट नहीं है, पर ज्यादा की लिमिट है चालीस वर्ड। चालीस वर्ड से ज्यादा मैं इस पे नहीं जाऊंगी, मैं बैठकर एक पूरा पेज इस पर नहीं लिखूंगी, ठीक है। तो ये मैंने ध्यान में रखा। आंसर मेरा यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था कुछ इस तरीके से निकल कर आएगा कि आपको यहाँ पर पूरा डिटो वो नहीं करना है, आप अपने हिसाब से जो भी आपको समझ में आ रहा है कि ये आयरॉनिक क्यों है, बस वो सोच के और अपना एक पॉइंट लिख दो चालीस वर्ड्स में और आपका काम हो जाएगा। अब ऐसे में बच्चों क्या होता है, जब टीचर्स कॉपी चेक कर रहे होते हैं तो टीचर्स को एक से ज्यादा आंसर्स दिए जाते हैं। इसके लिए क्योंकि ये वाला क्वेश्चन है सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो होते हैं उनमें हर एक बच्चे का दिमाग वेरी करता है। मतलब आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो ये सोच रहे होंगे कि it is ironic as he is the god of healing and he brought about destruction. कुछ बच्चे सोच रहे होंगे the god of healing acted on an impulse that shows that he himself needed healing. कुछ बच्चे सोच रहे होंगे the behaviour of the god is unexpected as he is suppose to show behaviour that would heal mortals. अब आप में से इनमें कोई भी पॉइंट, कोई भी पॉइंट बच्चा जो सोच रहा होगा मिलेगा नंबर, ठीक है। आंसर्स इस तरीके से टीचर्स को गिवन होते हैं, पॉइंट्स के अंदर गिवन होते हैं। आपका आंसर किसी भी पॉइंट से रिजेंबल करता है तो टीचर आपको मार्क्स दे देता है। अब मेरे को कैसे पता चलेगा मैम कि मेरा आंसर इन्हीं पॉइंट्स के अंदर फॉल कर रहा है, इसीलिए मैं आपको लीड वर्ड्स लोकेट करवाती हूँ। जब आप इन्हें ध्यान में रख के और पैसेज में जाते हो और वहां से कुछ ऐसे वर्ड्स उठाकर अपने आंसर में डालते हो आ, आ, जो एक्चुअली इनसे जुड़े हुए हैं, तो आप देखोगे कि आपका, आप आंसर जब बनाओगे तो वो इन्हीं से कहीं ना कहीं रिलेट करेगा। आप कहीं ना कहीं हीलिंग शब्द का इस्तेमाल कर ही रहे होंगे, हीलिंग शब्द का इस्तेमाल कर ही रहे होंगे। अगर आपने पैसेज पैराग्राफ वन पढ़ा है, आपने स्किम किया है बाकी पैराग्राफ्स, तो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि यार अपोलो जो है वो तो हीलिंग का गॉड है, पर उसने क्या किया, स्ले कर दिया, यानी मार दिया मार्सियस को। तो हीलिंग का गॉड मार रहा है, मतलब उसे मरहम लगाने भेजा है, पर वो कर क्या रहा है, वो एक्चुअली लोगों को डिस्ट्रॉय कर रहा है, लोगों को मार रहा है। तो दोनों में आयरनी क्रिएट हो गई। तो हीलिंग आपके दिमाग के अंदर हंड्रेड परसेंट आएगा तो आप अपने आप ही इस कैटेगरी के अंदर फॉल करते जाओगे। अब हीलिंग एक तरफ आपके दिमाग में आ गया, दूसरी तरफ ऑलरेडी मेरा लीड वर्ड कह रहा था कि मार्सियस को मार दिया गया है, तो आप चाहे किलिंग आपके दिमाग में आ जाए, चाहे आपके डिस्ट्रक्शन दिमाग में आ जाए, कुछ भी, आपका आंसर यहां पर मैच कर जाएगा और आपको नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। इसीलिए लीड वर्ड्स को फॉलो करना जरूरी है बच्चों। सीधा आ, अपने मन से आंसर नहीं लिखेंगे और पैसेज से उठाकर डिट्टो आंसर नहीं लिखेंगे, अपने, अपने पैसेज को फॉलो करते हुए, कीवर्ड्स को फॉलो करते हुए अपने शब्दों में आंसर को बयां करेंगे। ऐसे पॉइंट्स में आपको आंसर लिखने की जरूरत नहीं है, इनमें से कोई भी एक पॉइंट आपके लिए काफी है। ये टीचर को दिया जाता है, मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे सैंपल पेपर और एडिशनल पेपर अब सॉल्व करने लगेंगे, तो उनके पास में जब वो मार्किंग स्कीम देखेंगे तो उन्हें लगेगा यार तीन तीन पॉइंट है और ये तीन तीन पॉइंट मुझे लिखने चाहिए। जरूरी नहीं है, आप इनमें से एक पॉइंट भी अच्छे से समझा देंगे चालीस शब्दों के अंदर, चालीस से कम शब्दों में, तो भी आपका काम चल जाएगा, क्योंकि कुल मिला के सारी बातें एक ही कर रहे हैं वो।
ठीक है, आपको, आप जब भी ऐसे क्वेश्चंस रीड कर रहे होते हैं या फिर, अ, जब भी आपको ऐसे क्वेश्चन दिए जाते हैं, थोड़ा ब्रॉड सोचो और ऐसा आंसर क्रिएट करो जिस आंसर के अंदर जितने भी प्रोबेबल आंसर्स आपको लग रहे हैं उनसे जुड़े कीवर्ड्स आ गए। हीलिंग आ गया, यू नो इम्पल्स आ गया, अनएक्सपेक्टेड आ गया, ऐसा, ऐसे ऐसे शब्दों को आपको सोच के अपना आंसर क्रिएट करना चाहिए जिनमें वो सारे शब्द आ जाए जो प्रोबेबल आंसर्स में हो सकते हैं। मैम मैं इस चीज को उतने से टाइम के अंदर कैसे सोचूँगा? विद प्रैक्टिस। अगर आपको लगता है कि आज ये जो क्लास है आप ये क्लास करोगे और उसके बाद में बैठकर रीडिंग कॉम्प्रहेंशन करोगे तो आपके दिमाग में अपने आप ऐसे शब्द आने लग जाएँगे और ऐसे आंसर आप लिखने लग जाओगे, ऐसा नहीं होगा। रीडिंग कॉम्प्रहेंशन एक ऐसी चीज है कि अगर आप स्टूडेंट ना होते, आप टीचर भी होते, अगर आप टीचर भी होते, आप मेरी जगह भी खड़े होते और आपको एक unseen passage दिया जाता तो भी आपको उसे कॉम्प्रीहेंड करने में टाइम लगता, तो भी आपको उसके आंसर्स फाइंड करने में टाइम लगता, क्योंकि ये अनसीन है, आपने इसे पहले कभी देखा नहीं है। तो आपको इस चीज के साथ में थोड़ा सेटल होना ही पड़ेगा कि unseen passages जो होते हैं उनको टाइम लगेगा, आपको थोड़ा उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट होने में टाइम लगेगा और जितनी प्रैक्टिस आप करते जाओगे उतना ज्यादा आप रीडिंग कॉम्प्रहेंशन को समझ पाओगे, उतना कम टाइम आपको एग्जाम में लगने वाला है, पर टाइम तो लगेगा। आप सोचो कि दिमाग के अंदर यूँ करके सारे वर्ड्स आ जाएँगे, ऐसा नहीं होगा। इनफैक्ट मेरी ऑब्जर्वेशन जो है वो मैं आपको बता देती हूँ। मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि हर वो बच्चा जो रीडिंग comprehension passage एक पैसेज डेली करेगा अब से, क्योंकि अगर आप 30-35 क्वेश्चंस भी कर लेते हैं, एक पैसेज डेली करना है आपको, रोज कोई और, और प-, प-, 50 पैसेज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक पैसेज डेली करना है। वो बच्चा कंपेरेटिवली बाकी बच्चों से रीडिंग कॉम्प्रहेंशन को कम टाइम में और करेक्ट आंसर्स के साथ कर पाएगा। ठीक है, मतलब एक तरफ हम बात कर लेते हैं मोहित की, तो एक तरफ हम बात करते हैं मोहित की जो यहाँ पे रोज एक पैसेज करता है और एक पैसेज में डिफरेंट डिफरेंट तरीके के क्वेश्चन सॉल्व कर रहा होता है, और दूसरी तरफ हम बात कर लेते हैं हमारी भव्या की। अब भव्या ने क्या किया, भव्या बोलती है अरे ये मोहित रोज एक एक क्वेश्चन करता रहता है, मैं तो इसको एक बार में 30 क्वेश्चन करके दिखा दूँगी। तो भव्या ने क्या किया, 22 तारीख को हमारा पेपर था, भव्या 21 तारीख को बैठी और बैठकर इसने 30 क्वेश्चन खत्म कर दिए, बाकी सब तो हुआ हुआ था, बस वो कर दिया। अब यहाँ पर जब हम लोग एक्चुअली 22 तारीख को 3 घंटे में देखेंगे दोनों बच्चों को क्वेश्चन सॉल्व करते हुए, तो मैं आपको ये यकीन के साथ कह सकती हूँ कि मोहित ज्यादा बेटर कर रहा होगा भव्या से। ठीक है, आप एक दिन बैठकर 30 क्वेश्चन कर लीजिए या आप एक्चुअली धीरे धीरे करके 30 क्वेश्चन कर लीजिए, ज्यादा इंपैक्ट आपकी फ्रीक्वेंसी जो आप धीरे धीरे बैठकर रोज एक क्वेश्चन कर रहे हैं उससे आएगा।
रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स के किसी टॉपिक या चैप्टर की तरह नहीं है जिसे एक दिन में बैठकर मास्टर किया जा सकता है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को टाइम लगता है, इसके साथ में दोस्ती करने के लिए आपको इसे टाइम देना पड़ता है। ये है number one observation. Number two observation, हर पैसेज, चाहे वो आपका कोई भी आपका डिस्क्रिप्टिव पैसेज हो चाहे आपका फैक्चुअल पैसेज हो, शुरुआती दो से तीन क्वेश्चन टफ लगेंगे। जब घर आकर उन्हीं क्वेश्चन को देखोगे तो बहुत आसान लग रहे होंगे, पर शुरुआत में जब तुम पैसेज सॉल्व कर रहे होंगे तो पहला, दूसरा, तीसरा क्वेश्चन टफ लग रहा होगा दोनों क्वेश्चंस का। क्यों मैम? क्योंकि पैसेज नया है। जब पहले क्वेश्चन के लिए पैसेज पढ़ोगे, दूसरे क्वेश्चन के लिए पैसेज पढ़ोगे, तीसरे क्वेश्चन के लिए पैसेज पढ़ोगे, तो पैसेज ऑलमोस्ट तीन बार देख चुके होगे। जब पैसेज तीन बार देख चुके होगे तो इतना अच्छा दोस्त ऑलरेडी बन चुका होगा कि अब चौथा, पांचवा, छठा, आठवां क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। आपको एग्जैक्टली पता है कि फोर्थ वाले पैराग्राफ में क्या लिखा है, आपको एग्जैक्टली पता है कि थर्ड वाले पैराग्राफ में क्या लिखा है। तो जो बच्चे ये पहले कुछ क्वेश्चंस के अंदर अच्छे से टाइम स्पेंड नहीं करेंगे, पेशेंस नहीं रखेंगे, इंपल्सिवली रीड करेंगे, वो बच्चे पूरा रीडिंग कॉम्प्रहेंशन मैसअप कर देंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप पैसेज पढ़ो, पहला क्वेश्चन पढ़ो, आपका नर्वस होना, आपको पैसेज को लेकर क्लूलेस होना जायज है, ऐसा होगा ही होगा। पैसेज पहली बार देखा है, पर चौथे क्वेश्चन ऑनवर्ड्स आप थोड़ा रिलीफ में आने लग जाओगे एंड you will be like अरे कर सकता हूं यार ये मैं तो आराम से हो जाएगा। तो उस चीज पर बिलीव रखकर पेशेंटली आपको काम करना है। ये दो मेरी ऑब्जर्वेशन है एंड ट्रस्ट मी आप भी इसे ऑब्जर्व कर लेना, आप कर लेना, आपको खुद को अंदाजा हो जाएगा। हमारे पास में वैसे भी इन ऑब्जर्वेशन से सीखने का मौका फिर मिलेगा। आप इन ऑब्जर्वेशन से अभी सीख लीजिए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सीखेंगे तो सीयूईटी में काम आ जाएगी, है ना। तो आपने ये जरूर ध्यान रखना है। अब जब हम लोग ने यहाँ पर ये देख लिया कि सब्जेक्टिव वाला कैसा होता है, तो इसके स्टेप्स भी हम थोड़े से नोट डाउन कर लेते हैं ताकि हमारे दिमाग में इसके स्टेप्स थोड़े से क्लियर रहे, और फिर बाकी तरीके के क्वेश्चंस भी हम देखते हैं। तो हमें पता है कि स्टेप नंबर फाइव एमसीक्यू तो यहीं पर खत्म हो जाता है, पर जब हम लोग बात करते हैं हमारे सब्जेक्टिव की, तो हम सब्जेक्टिव में एक बार लीड वर्ड्स को फॉलो करते हैं, फॉलो करके हम जाते हैं पैसेज रीड करते हैं, और पैसेज रीड करने के बाद में, एक मिनट, पैसेज रीड कर लिया, क्वेश्चन पर वापस आ गए। अब हम क्या करते हैं, अपने खुद के आंसर बनाते हैं। दैट मीन्स हमारा स्टेप नंबर फाइव क्या होगा, स्टेप नंबर फाइव होगा कि मुझे मेरे जो कीवर्ड्स है, use keywords given in the passage, keywords given in the passage, जो पैसेज में गिवन है।
उन कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना है और इस्तेमाल करके लीड वर्ड को ध्यान में रख के, आयरॉनिक क्या था, लीड वर्ड था, तो उसको ध्यान में रख के I will start writing my answer, start creating your answer in your own words. ठीक है, start creating your answer in your own words. ठीक है, अपने खुद के वर्ड्स के अंदर आप आंसर अपना लिखना शुरू करें। अब याद रखें ये जो कीवर्ड्स हैं, ये कीवर्ड्स दो चीजों पे निर्धारित होंगे। अब जैसे हम लोगों ने वहां पे कीवर्ड्स देखे थे ना, हीलिंग, इम्पल्स, है ना, हमने ये कीवर्ड्स देखे थे जो आंसर की के अंदर भी थे, है ना। तो ये कीवर्ड्स मेरे को कैसे मिलेंगे? दो चीजों से। पहला, आपके क्वेश्चन के लीड वर्ड्स, क्वेश्चन के जो लीड वर्ड्स होते हैं उन पे फोकस करिए, और फिर दूसरा, आपने जो पैसेज पढ़ा है उसमें आपको उन क्वेश्चन के लीड वर्ड्स के अराउंड क्या देखने को मिलता है, इन पे निर्धारित होंगे आपके ये वाले कीवर्ड्स। ठीक है, जब आप कीवर्ड्स लिखेंगे अपने आंसर के अंदर, सब्जेक्टिव आंसर के अंदर, अब you know ऐसे शब्द मेंशन करना चाहेंगे जो आपके आंसर को अच्छा बनाते हैं, जो आपके आंसर को आ, आ, और बेटर अंडरस्टैंड अंडरस्टैंडेबल बनाते हैं, तो ऐसे वाले जो कीवर्ड्स होते हैं वो ये दो ही सोर्सेस से आते हैं, या तो आपके क्वेश्चन के लीड वर्ड्स हो जाए या इन्हीं से जुड़े हुए आपके पैसेज में जो वर्ड्स हैं वो हो जाए। ठीक है, तो ये मेरा स्टेप नंबर फाइव हो जाएगा मेरे आ, जो भी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं उनके लिए। अब बच्चों ये तो हो गए जो मेरे 40-40 शब्दों में लिखने वाले क्वेश्चंस हैं वो। अब इसके बाद में कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलते हैं, देखो मैं आपको दिखाती हूँ कुछ ऐसे questions based on your reading of paragraph three. अब मेरे को यहाँ पर बता दिया है कि भैया तुम्हें पैराग्राफ थ्री की जरूरत पड़ेगी, तो आपकी रीडिंग के अनुसार जो आपने पैराग्राफ थ्री में रीडिंग करी है उसको ध्यान में रखते हुए explain what, explain what invulnerable means. आपको बताना है कि पैराग्राफ थ्री में जो आपने रीडिंग करी है उसे ध्यान में रखते हुए इनवल्नरेबल का क्या मतलब है। ठीक है, तो अब मेरे को यहां पर वोकैबुलरी वाला क्वेश्चन पूछ लिया गया है, ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया गया है जिसके अंदर मेरे पास एमसीक्यू भी नहीं है और मुझे पैराग्राफ थ्री में इनवल्नरेबल का मतलब ढूंढना है। ठीक है, और मेरा जो आंसर है वो एक सेंटेंस में होना चाहिए, तो मैं फुल एक, एक सेंटेंस में आंसर करनी चाहिए कि according to paragraph three invulnerable means, and then उसके बाद में उसका मीनिंग मुझे बताना रहेगा। अब पैराग्राफ खुद ही चाहता है कि हम लोग क्या करें, पैराग्राफ थ्री में जाएं, है ना, पैसेज ये खुद ही चाह रहा है, तो चलो चल लेते हैं पैराग्राफ थ्री में, देख लेते हैं ये इनवल्नरेबल क्या बला है।
ये देखिए, ये रहा पैराग्राफ थ्री और ये रहा आपका वर्ड इनवल्नरेबल। आपको यहाँ पर पैराग्राफ थ्री रीड करने से अपने आप से इनवल्नरेबल का मीनिंग नहीं मिल जाएगा। इनफैक्ट इनवल्नरेबल लिखा हुआ मिलेगा बस। तो फिर मैम पैराग्राफ थ्री में आने का क्या मतलब? अगर मैम मेरे को इनवल्नरेबल का मीनिंग पता ही होता तो मैं तुरंत उस वक्त जब क्वेश्चन रीड करता तो उसी वक्त आंसर कर देता। मेरे को इसका मतलब नहीं पता था, इसीलिए तो मैं पैराग्राफ थ्री में आया हूँ और आप कह रहे हो पैराग्राफ थ्री में मुझे इसका आंसर नहीं मिल रहा होगा। तो अगर मुझे इसका आंसर यहाँ नहीं मिलेगा तो मैं कैसे इस क्वेश्चन को करूंगा? मुझे तो फिर वोकैब वाले क्वेश्चन छोड़ने पड़ेंगे। बच्चों जब भी वोकैब वाले क्वेश्चंस आते हैं आपको उन्हें छोड़ना नहीं है। अगर कोई शब्द आपको दिया जाता है जिसका आपसे मीनिंग पूछा जाता है और आपको उसका मीनिंग नहीं पता होता है तो हम उसका मीनिंग डिराइव करते हैं। कैसे, मैं बताती हूँ। सबसे पहले तो एक एग्जाम्पल से समझो, एक बात से समझो जो बहुत ही प्रैक्टिकल है। आपको इस दुनिया में एग्जिस्ट करने वाले सारे शब्दों का मीनिंग नहीं पता होगा। मुझे एज अ टीचर भी, और मैं ही नहीं, मेरे पूरे के पूरे कम्युनिटी के जितने भी सारे टीचर्स हैं, जितने भी फ्रेटर्निटी में टीचर हैं, ये सारे के सारे टीचर्स को एक एक शब्द के बारे में नहीं पता है। तो हम लोग जब रीड कर रहे होते हैं तो हम इन शब्दों का आंसर कैसे बनाते हैं, हम इन शब्दों का मीनिंग कैसे निकालते हैं, एक सीक्रेट बताती हूँ। पहला, हम लोगों को कुछ रूट वर्ड्स के बारे में पता है, क्योंकि ऑफ कोर्स मैं वोकैबुलरी पढ़ाती हूँ तो मुझे कुछ रूट वर्ड्स के बारे में पता है, जिनकी वजह से जब भी मैं किसी वर्ड को देखती हूँ जिसके बारे में मुझे आइडिया नहीं होगा या मैंने पहली बार सुना होगा, तो मैं उसे ब्रेक करके उन रूट वर्ड्स के अकॉर्डिंग उसका मतलब निकालने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, तो कुछ रूट वर्ड्स, कुछ प्रीफिक्स, सफिक्स, ये ध्यान में रख के मैं उसका मतलब निकालने की कोशिश करती हूँ। ये है मेरा पहला सीधा टीचर वाला साधारण तरीका। अब एज अ रीडर मैं बात करती हूँ, जब मैं कोई भी बुक भी रीड कर रही होती हूँ और मेरे सामने कुछ नया शब्द आ जाता है जिसके बारे में मुझे नहीं पता होता है, तो मैं उसका मीनिंग कैसे निकालती हूँ? उस शब्द से जुड़ी हुई लाइन को रीड करूंगी। यहां पर ये जो सेंटेंस है इसे रीड करूंगी। Still the gods were not invulnerable and were often wounded and suffered so much that they pray, they'd pray for death. अब जब मैंने इस लाइन को रीड किया तो ये लाइन कहती है फिर भी द गॉड्स वर नॉट, भगवान नहीं थे, क्या नहीं थे पता नहीं है मुझे इनवल्नरेबल का मतलब, एंड वर ऑफन, ऐसे वो नहीं थे, एंड वर ऑफन, और बहुत बार उन्हें घाव हो जाते थे, वुंडेड यानी घाव हो जाना, तो उन्हें घाव हो जाते थे, वो जख्मी हो जाते थे, एंड सफर्ड सो मच, और वो इतना तड़पते थे, इतना तड़पते थे कि वो प्रे करने लग जाते थे, प्रार्थना करने लग जाते थे कि हे भगवान इससे अच्छा तो मैं मर ही जाऊं।
तो वो ऐसे क्या नहीं थे जिसकी वजह से वो जख्मी हो रहे हैं, तड़प रहे हैं और मरने की प्रार्थना कर रहे हैं। वो वर्ड है इनवल्नरेबल, ठीक है। They were not invulnerable, they were not invulnerable. तो जब भी मैं ऐसे, ऐसे वर्ड्स के साथ में, अ, मेरा सामना होता है तो मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर ये वाली जो सेंटेंस है इसको रीड करती हूँ। इस सेंटेंस को उस भाषा में जो मुझे समझ में आती है, जो मेरी प्राइमरी भाषा है, जैसे मेरी हिंदी है, आपकी मराठी हो सकती है, गुजराती हो सकती है, जो भी, तो आपकी जो भी भाषा है उसमें आपने किया इसको ट्रांसलेट, और जब आप ट्रांसलेट करोगे तो इसका लगभग मीनिंग आपको समझ में आ जाएगा। याद रखो, क्वेश्चन कह रहा है एक सेंटेंस में मीनिंग समझाना है, क्वेश्चन चाहता ही नहीं है कि एक वर्ड में इसको समझाओ, आराम से एक सेंटेंस के अंदर मीनिंग समझा दो कि यहाँ पर इनवल्नरेबल का मतलब क्या है। इनवल्नरेबल का मतलब ये है कि वो लोग भी अमर नहीं थे, सर्वशक्तिशाली नहीं थे, कि उन्हें भी कुछ हो सकता था, कि उन्हें भी कुछ हो सकता था, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब यही है ना कि उन्हें भी कुछ हो सकता था, वो सर्वशक्तिशाली नहीं थे, ठीक है। नॉट इनवल्नरेबल, तो इनवल्नरेबल का मतलब क्या है, सर्वशक्तिशाली होना, जिसे कुछ ना हो सकता हो, जो कहीं पे भी, अ, जख्मी नहीं हो सकता हो, जो तड़पता नहीं हो, जिसके पास में बहुत ज्यादा ताकत हो, जिसके अंदर, अ, जो इम्यून हो सारी की सारी चीजों से, है ना, क्योंकि, अ, सेंटेंस में नॉट लगा हुआ था, यही मतलब निकलेगा। तो बस एक सेंटेंस में कोई भी मतलब लिख देंगे, it means to be immune, it means to be protected against harm और damage, it means to be safe, it means to be indestructible, it means not to be vulnerable. ये लो भाई, किसी बच्चे को और कुछ ना आए तो मुझे पता है ये तो आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? क्योंकि इनवल्नरेबल, इन प्लस वल्नरेबल, ये तो आ जाएगा। इतना तो पता है ना कि जब इन लगा देते हैं किसी भी शब्द के आगे तो उसका मतलब ऑपोजिट हो जाता है, नॉट हो जाता है, इतना तो पता है ना। तो एक सेंटेंस में बताना था तो हमने एक सेंटेंस में चालाकी करके बता दिया। क्या बता दिया? It means not to be vulnerable, invulnerable not vulnerable, समझे? तो ऐसे आप कोई सा भी लिख सकते थे इनमें से, ये सबसे बढ़िया है, एकदम कुछ भी ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब आपको बता देती हूँ वल्नरेबल का मतलब क्या होता है। वल्नरेबल का मतलब होता है वीक, जिसे हार्म किया जा सकता है, ठीक है, जिसे हार्म किया जा सकता है, जो हार्म हो सकता है, जो एक कह सकते हैं ना, एक ऐसे पॉइंट पे हो जहाँ पे फुल ऑफ इमोशंस भी हो सकता है। तो आप किसी भी एंगल से उसे देख लीजिए, चाहे फिजिकली, इमोशनली, मेंटली, जो इंसान वीक हो उसे हम वल्नरेबल कहते हैं, ठीक है, जो, जो सेफ नहीं हो उसे हम वल्नरेबल कहते हैं। इनवल्नरेबल मतलब जो उसके आगे इन लग गया नॉट, जो वीक नहीं है, जो वीक नहीं है वो शक्तिशाली है, वो इम्यून है, वो सेफ है, वो प्रोटेक्टेड है।
इस तरीके से वोकैब के क्वेश्चंस को करेंगे। तो वोकैब को क्वेश्चंस को करने के लिए क्वेश्चन रीड किया, पैराग्राफ में गए, सेंटेंस रीड किया, ट्रांसलेट किया और अपने हिसाब से जो भी समझ में आता है उसके अराउंड लिख दिया। टीचर्स को भी पता है आप डिक्शनरी नहीं हो, टीचर्स को भी पता है कि आपको नहीं है, हो सकता है इसका मीनिंग पता हो और आपके पास कोई डिक्शनरी नहीं पढ़ी है, तो एग्जैक्ट डेफिनेशन लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आप इस तरीके से कुछ भी अपने मन से लिख लीजिए। ऑल राइट, फिर आते हैं, आ, ये 40 वर्ड्स वाले हमने क्वेश्चन कर लिए, इसके बाद में डिफरेंट तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ये वाले, ये वाले क्वेश्चन आते हैं। अब ये वाले क्वेश्चन देखो कैसे हैं। Complete the given sentence with one word. आपको इस सेंटेंस को एक शब्द की मदद से कंप्लीट करना है। From the fact that the Greek gods punish any mortal who neglects their worship, we can infer that they are. अब बच्चों जब इस तरीके का क्वेश्चन आता है, हमेशा ये याद रखना, ये जो वन वर्ड है ना, वन वर्ड, इसका मतलब ये है कि जो टीचर आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसके पास जो मार्किंग स्कीम है उसके पास अलग-अलग शब्द लिखे हुए हैं। वन वर्ड है तो उसके पास अलग-अलग शब्द लिखे हुए हैं। आपका आंसर उन्हीं शब्दों में से होना चाहिए, क्योंकि उसके पास ये लिखा हुआ है, बच्चा ये भी लिख सकता है, ये भी लिख सकता है, ये भी लिख सकता है, ये भी लिख सकता है। तो आपका आंसर आपको ये मेक श्योर करना है कि उन्हीं शब्दों के अंदर से होना चाहिए। अब देखो आप वो शब्द कैसे ढूंढोगे, एक, एक सबसे अच्छा तरीका है, पहले खुद अपना दिमाग यहाँ पर लगा देते हैं कि फ्रॉम द फैक्ट कि ग्रीक गॉड्स जो है वो पनिश कर देते थे एनी मॉर्टल, किसी भी, अ, मॉर्टल को जो मर सकते हैं उनको, जो भी उनकी वर्शिप नहीं करता था उसको पनिश करते थे। ऐसे में हमें क्या पता चलता है कि ग्रीक गॉड क्या थे? हमें क्या पता चलता है ग्रीक गॉड क्या थे? भाई कोई भी अगर किसी की वर्शिप नहीं करेगा तो उसे मार दिया जाएगा। कोई भी अगर मेरी वर्शिप नहीं करेगा, मेरी पूजा नहीं करेगा तो मैं उसे मार दूंगी। तो ऐसे में मेरे कैरेक्टर ट्रेट्स में क्या-क्या होना चाहिए? तो पहले मुझे ये सोचना है कि मेरे कैरेक्टर ट्रेट्स में क्या-क्या होना चाहिए। ये तो है मेरा सबसे पहला तरीका, सबसे आसान तरीका जो रीडिंग के साथ में आपको आने लगेगा, है ना। दूसरा, अगर फिर भी आपको ये चीज नहीं जम रही है, आपको नहीं समझ में आ रहा है कि मैं इसको यहाँ पर कौन सा वर्ड फिट करूं, थोड़ा पैसेज से आइडिया ले सकते हो, थोड़ा पैसेज से आइडिया ले सकते हो। लीड वर्ड मार्क कर लो, पैसेज में जाकर ढूंढ लो, ये लीड वर्ड मार्क कर लेते हैं, punish any mortal who neglects their worship. अब पैसेज में एक बार रीड कर लेंगे तो कुछ आसपास वाले शब्दों से दिमाग में हो सकता है कि कोई और शब्द बैठ जाए जो कि इनके कैरेक्टर ट्रेट्स को समझाने में मदद करे।
जबकि मेरे पास यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ भी रहे हैं कमेंट्स में, रूड आ रहा है, क्रूअल आ रहा है, अनकाइंड आ रहा है, सिंगल माइंडेड आ रहा है, डेंजरस आ रहा है, हार्मफुल आ रहा है। फिर भी आपको यहाँ पे और भी कुछ ऐसा लगता है जो हम जिसकी मदद से कुछ बता सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखो, इतना पार्ट रीड करके देख लो, यहाँ से तुम्हें तुम्हारे, अ, जो लीड वर्ड्स हैं वो यहाँ लोकेट हो जाएँगे। The Greeks believed that the mental qualification for their gods were much higher than those of men, but nevertheless displayed human passions like revenge, deceit and jealousy. In mythological tales, the gods always punish the evildoer and administer dire punishments to any mortals who dares to neglect their worship. They often visit mankind and partake of their hospitality, and in many tales, both gods and goddesses become attached to mortals. ठीक है, हमने लीड वर्ड रीड किया, लीड वर्ड रीड करते ही हम लोगों को यहाँ पर इतना इतना पार्ट मिल गया। अब यहाँ से मेरे को बहुत सारी चीजें देखने को मिल पा रही है। एक बात तो साफ समझ में आ रही है कि ग्रीक गॉड्स जो है वो कहीं ना कहीं ह्यूमन क्वालिटीज पोजेस करते हैं। तो आप जो बातें बता रहे हैं, वो आप जो वर्ड्स बता रहे हैं वो हमारे आंसर्स के अंदर हो सकता है। तो चलो एक बार देख लेते हैं कि मेरे बच्चों के बताए हुए वर्ड्स क्या आंसर्स में मैच करते हैं कि नहीं। ठीक है, करें। ये देखो, ये रहा answer, vengeful, revengeful, egotistical, egoistic, conceited. ये वर्ड जो है, ये वर्ड्स आपके होने चाहिए, ये वर्ड्स आपके आंसर के अंदर होने चाहिए, तभी नंबर मिलेंगे। अनफॉर्चुनेटली मेरे बच्चों ने जो, अ, वर्ड्स बताए थे वो सारे वर्ड्स यहाँ पर नहीं फिट करते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि केवल यही वर्ड्स होंगे, इनके भी सिनोनिम्स हो सकते हैं, जैसे कुछ-कुछ यहाँ पर मेरे को दिख भी रहे हैं, ठीक है, जैसे ऑटोक्रेटिक हो सकता है तो वो भी हो सकता है, बट ये जो आंसर्स हैं यहीं पर आपका, आ, आपका आंसर भी फॉल करना चाहिए। हमें ये चाहिए, हमें उस लेवल का परफेक्शन चाहिए। तो मैम ये लेवल का परफेक्शन मुझे कैसे मिलेगा? मेरे दिमाग में vengeful, revengeful, egotistical, egoistic, conceited कैसे आएगा? इसीलिए तो पैराग्राफ रीड करवाया था। ये देखो, अगर तुम पैराग्राफ रीड करते तो तुम्हें पता चलता ये सारे वर्ड यहाँ लिखे हुए हैं। देखना जरा। The Greek believed the mental qualification of their gods was, uh, were much, uh, higher than those of men, but nevertheless displayed human passions like revenge, deceit and jealousy.
है ना। लीड वर्ड को फॉलो करते यहाँ पर आते और आकर इसको रीड करोगे तो पता चल जाएगा, आंसर मिल जाएगा यहाँ पे, आंसर मिल जाएगा यहाँ पे। अब मेरे को ये क्वालिटीज दिखाई है, रिवेंज क्वालिटी होती है एक, डिसीट क्वालिटी होती है, जेलेसी क्वालिटी होती है। अब ऐसा इंसान जो रिवेंज रखता हो उसे हम वेंजफुल कहते हैं। जिसको रिवेंज, जिसको बदला रख लेना है उसे वेंजफुल कहते हैं, ठीक है। डिसीट, डिसीट जो है धोखाधड़ी हम करते हैं तो हम कह सकते हैं यहाँ पे डिसीटेड भी कर सकते हैं, वहां कंसीटेड भी था, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर हम जेलिस की बात करें, ईर्ष्या रखने वाला, तो इसके अंदर ईर्ष्या कौन रखता है बच्चों दूसरों से? जो अपने आप को महान समझता है। ईर्ष्या कौन रखता है? जो अपने आप को महान सम-, समझता है, मेरे आगे कोई कुछ नहीं है। तो यहां से वो वर्ड निकला ईगोइस्टिक, समझे? इस तरीके से आपको पता चलेगा कि आपके मार्किंग स्कीम के अंदर कौन-कौन से शब्द लिखे हुए हो सकते हैं, ठीक है। तो यहां से आपने वो चीज पता लगानी है, नहीं तो बच्चों अगर हम ऐसे ही सोच लेंगे एक ही बार में आंसर पढ़ के तो दिक्कत हो जाएगी, आपके वर्ड्स वहां मैच नहीं करेंगे और टीचर्स को स्ट्रिक्टली इंस्ट्रक्शंस होते हैं, वो नंबर नहीं देंगी, है ना। कोई बात नहीं, हम प्रैक्टिस करते रहेंगे तो प्रैक्टिस के साथ ये वाले क्वेश्चन एकदम लड्डू की तरह करोगे तुम। चलो आगे बढ़ते हैं। इस तरीके के क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी कर लिए। अच्छा, अब ये आपके सारे क्वेश्चंस तैयार हो चुके हैं, ये हमने कर लिए हैं। और फिर आपको यहाँ पर कुछ बाकी के क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं जो सिमिलर हैं। हाँ। एक बार आप चाहो तो ये वाला क्वेश्चन भी ट्राई कर सकते हो, क्वेश्चन नंबर 9 ट्राई करो, अच्छा क्वेश्चन है। सब्जेक्टिव को लेकर जितने भी डिस्क्रिप्टिव पैसेज में डाउट्स हैं वो निकल जाएंगे, एक बार इसको भी ट्राई करो। कल हम लोग फैक्चुअल को भी, फैक्चुअल को भी इसी तरीके से डिकोड करेंगे। पहले क्या करें, पहले अगर इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप हर एक क्वेश्चन को देखकर उसको डिकोड कर लिया, क्योंकि ये जो, अ, फॉलो कर रहे हैं ना सीबीएसई वाले पैटर्न, यही पेपर में आएगा, इसी लेवल पर क्वेश्चन आएंगे और ऐसे ही आएंगे। Complete the following in one word भी मिलेगा, सब्जेक्टिव भी इतने मिलेंगे, एमसीक्यू भी इतने मिलेंगे, निर्धारित है ऑलरेडी, ये पेपर पैटर्न डिसाइडेड है। ये हमें कैसे पता चलता है? सैंपल पेपर और एडिशनल पेपर से। जब हम ऐसे डिकोड करके रख लेंगे एक बार को कि डिस्क्रिप्टिव में ये ये क्वेश्चन आते हैं और ये ऐसे करने हैं, फैक्चुअल में ये ये क्वेश्चन आते हैं और ये ऐसे करने हैं, तो उसके बाद में हमें क्या करना है, बस ढेर सारे डिस्क्रिप्टिव और फैक्चुअल क्वेश्चन की क्लासेस लगानी है, बात खत्म।
ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो। What does the author mean by tragic downfalls? Author का ट्रेजिक डाउनफॉल से क्या मतलब है जो उन्होंने पैराग्राफ फाइव में लिखा हुआ है? मतलब अगर मैं पैराग्राफ फाइव में जाऊंगी, अगर मैं पैराग्राफ फाइव में जाऊंगी तो ट्रेजिक डाउनफॉल जो होगा वो मौजूद होगा। ट्रेजिक डाउनफॉल मुझे वहां लिखा हुआ मौजूद होगा। Give an example of a tragic downfall in current times in about forty words. अब बच्चों ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन पूछे हैं। पहला क्वेश्चन तो ये है कि ट्रेजिक डाउनफॉल का मतलब क्या है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि ट्रेजिक डाउनफॉल का आपको एक एग्जाम्पल भी देना है। आजकल के समय में ट्रेजिक डाउनफॉल का एक एग्जाम्पल भी देना है। तो ये दोनों चीजें ही आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है क्वेश्चन नंबर नाइन में। दोनों चीजों में मार्क कर चुके हैं हम कि हमें क्या ढूंढना है। आ जाते हैं पैराग्राफ फाइव पे। चलो ये लीजिए, ये रहा paragraph five. In Greek mythology, the gods take every opportunity to reveal and establish their divinity, but also fall prey to human impulses. Perhaps the Greeks did so to help generations of readers reflect on important life lessons to avoid tragic downfalls. अब यहां से आपको ट्रेजिक डाउनफॉल का मीनिंग ड्रॉ करना है। अपनी रीड किया, इस रीडिंग से आपको क्या लगता है ट्रेजिक डाउनफॉल का क्या मतलब है? जब हम पूरे पैसेज को अभी टुकड़ों में रीड कर चुके हैं और फाइनली इस कंक्लूजन को रीड करते हैं तो इसका मतलब ये निकलता है कि ग्रीक माइथोलॉजी के अंदर ये लिखा हुआ था कि भगवान किस तरीके से हर opportunity, the gods take every opportunity to reveal, खुलासा करने के लिए, एस्टैब्लिश करने के लिए अपनी डिविनिटी को कि हम महान हैं, ठीक है, वो ऐसा करते हैं, पर बहुत बार वो ह्यूमन इम्पल्सेस के शिकार हो जाते हैं। ग्रीक्स ने अपने माइथोलॉजी में ऐसा इसके लिए मेंशन किया ताकि वो रीडर्स की आने वाली सारी जनरेशन्स को ये बता सके कि कैसे आपको इन लेसन से सीखना है। भगवान ने भी जो गलतियां करी हैं आपको नहीं करनी है, नहीं तो आपका हश्र भी वही होगा जो इनका हुआ है, ट्रेजिक डाउनफॉल, यानी आप भी मुंह के बल वैसे ही गिरोगे जैसे ये गिरे हैं। आपको भी वही सब फेस करना पड़ेगा। डाउनफॉल का मतलब होता है कि ठीक है, आपको भी क्या करना पड़ेगा, फेस करना पड़ेगा वो एक टाइम जब आप भी आ, एक जगह पे खड़े हुए हो और आप गिर रहे हो, है ना, तो वो आपको फेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमें वो लेसन दिया है इस पूरे पैसेज से। अब मेरे को इसका मीनिंग एक तो बता देना है और बच्चों ये भी बता देना है कि आजकल की दुनिया के अंदर ऐसा कहाँ देखने को मिलता है, क्योंकि एक एग्जाम्पल भी मेरे से पूछा हुआ है।
ठीक है, अब आपके टीचर के जो आंसर कॉपी होगी, जो मार्किंग स्कीम होगी, उसमें यहाँ पर ट्रेजिक डाउनफॉल के तो देखो इस तरीके से पॉइंट्स दिए हुए हैं और एग्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है। एग्जाम्पल आप अपने मन से कुछ भी बना सकते हो। एक दोस्त जो धोखाधड़ी करता है, हाँ, एक दोस्त जो दूसरे के यू नो पीठ पर खंजर घोंपता है, उसको हमेशा ये याद रखना चाहिए कि उसके साथ भी बहुत बुरा होगा। एक इंसान, एक एम्प्लॉयर जो एम्प्लॉय को यू नो परेशान करता है, एक इंसान जो किसी को प्रॉब्लम में देखकर उसकी मदद नहीं करता है, एक इंसान जो अपने ईगो के अंदर किसी दूसरे को डिस्ट्रॉय डिस्ट्रक्ट करने का सोचता है, एक इंसान जो जेलेसी की भावना रखता है, उस इंसान के साथ भी ट्रेजिक डाउनफॉल होगा। ऐसा कोई भी एग्जाम्पल बना सकते हो, इसका कोई लोड नहीं है। ट्रेजिक डाउनफॉल के मीनिंग्स क्या हो सकते थे? मैंने आपको जब पढ़ के बताया था और ट्रांसलेट किया था हिंदी में, तो मैंने क्या बोला था कि वही हश्र होगा, ठीक है, कि भाई तेरे साथ भी यही होगा अगर तुमने भी इस तरीके की क्वालिटीज पजेस करी, मतलब बहुत ही बुरा नतीजा निकलेगा। अब इसको आप कैसे भी एक्सप्लेन कर सकते हो। For example, he is referring to ugly consequences of our action when we act based on impulse out of jealousy, insecurity etcetera. Explain कर सकते हो जैसे कि he is referring to those action that we do to others with intention of causing harm, destruction और टेकिंग रिवेंज। और एक्सप्लेन कर सकते हो जैसे कि these are those situation where we may regret but have no way reversing as they have dire consequences. And finally it means starting from a place where we put on a pedestal and falling to a level where we are looked down upon. ठीक है, इसका मतलब है कि हम यहाँ पर खड़े हैं पर हम लोग अपनी हरकतों की वजह से गिरते गिरते यहाँ तक आ गए जहाँ हम हमको लोग अब नीचा देख रहे हैं। तो that is your tragic downfall. किसी भी किसी भी इससे समझा सकते हो, अपने शब्दों के अंदर भी समझा सकते हो, एक शब्द में समझाने की जरूरत नहीं है। याद रखो डिक्शनरी नहीं हो आप, तो एग्जैक्ट मीनिंग देने की जरूरत नहीं है, आपको इससे क्या समझ में आया बस वो लिखना है। ठीक है, एग्जाम्पल कोई भी रियल लाइफ के कोट कर देंगे अपने हिसाब से। ओके, ऑल राइट, मीनिंग समझ नहीं आई? चलो टॉपर मैं आपको मीनिंग समझाती हूँ। एक ऐसा इंसान बच्चे जो आ, किसी इंसान से ईर्ष्या रखता है। मान लो आ, आप एक बहुत अच्छे सिंगर हो, आपको अपने दोस्त से जेलेसी हो गई है क्योंकि वो भी अब अच्छा सिंगर बन चुका है, तो आपने क्या किया, उसको मौका नहीं मिले कहीं पर गाने का, तो आपने उसको यू नो कंपटीशन से एकदम षड्यंत्र करके कॉन्स्पायर करके बाहर निकाल दिया कि उसको मौका ही नहीं मिले कहीं पर गाने का। ठीक है, आपने उसको बाहर निकाल दिया, आपने उसके साथ बुरा किया, अब आपके साथ क्या होगा? Tragic downfall.
कर्मों का फल मिलेगा ना आपको, कर्मों का फल तो मिलेगा। आपने किसी एक इंसान को जो अच्छा गा सकता था, जिसका अच्छा करियर हो सकता था, उसे कंपटीशन से षड्यंत्र कर करके बाहर निकाल दिया, तो अब आपको क्या मिलेगा? आपके कर्मों का फल। आप हो सकता है उस कंपटीशन में अच्छा कर लोगे, पर उसके बाद कहीं ना कहीं आप गिरोगे, कहीं ना कहीं आप गिरोगे, कहीं ना कहीं आपको आपके उन किए हुए एक्शंस का कॉन्सिक्वेंस फेस करना पड़ेगा। उसी को हम कहते हैं बच्चा ट्रेजिक डाउनफॉल। ठीक है, हाँ, जो जैसा करेगा उसके साथ में वैसा ही होगा। ओके, सो इसके साथ में कंप्लीट हो गया है आज हमारे डिस्क्रिप्टिव नैरेटिव लिटरेरी पैसेज के कुछ steps discussion, different types of questions का डिस्कशन। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे जो कि होगी कल, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे जहां हम डिस्कस करेंगे कि फैक्चुअल क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं और उन्हें हमें कैसे सॉल्व करना है। हम एक एक क्वेश्चन को डिकोड करते हुए चलेंगे। बच्चों, मैं चाहती हूँ आप सबसे कि अगर आपको कोई भी परेशानी हो टाइम को लेकर तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, लाइव चैट में नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं डिसाइड कर पाऊँ कि क्या टाइम यही रखना है या चेंज करना है। क्योंकि क्या है ना, मेरे पास टेलीग्राम पे आपके मैसेज आ गए हैं पर यहाँ पर मेरे को नहीं दिख रहा था, तो मुझे लगा कि अभी तो यही टाइम रख लेते हैं और उसके बाद में जब आप कहोगे कि टाइम चेंज करना है और आप मुझे बता दोगे कमेंट्स में, मेरे को कमेंट्स दिख जाएंगे टाइम चेंज को लेकर, तो फिर मैं उसके अकॉर्डिंग टाइम चेंज कर लूंगी, ठीक है। तो आप वो ज़रूर मुझे बताएं, क्योंकि मैं अपने आप को आपके अकॉर्डिंग एडजस्ट करने के लिए तैयार हूँ, मुझे कोई टेंशन नहीं है। आप मुझे कहोगे मैम इस समय मेरे को नहीं टाइम मिलता है, मैं इस टाइम पे फ्री होती हूँ, होता हूँ, उस टाइम पे आप मुझे पढ़ाइए, तो मैं उसी टाइम पे आ जाऊंगी, ठीक है। तो वो आपने मुझे बताना है। दूसरी बात, आपने आज मेरे साथ में रीडिंग कॉम्प्रहेंशन की क्लास लगाई है, आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। और अगर आप इंग्लिश को फुल डिटेल के अंदर कवर करना चाहते हो, आप चाहते हो कि यार, अ, सैम्पल पेपर सॉल्व करने से पहले अगर कोई एक क्रैश कोर्स मिल जाता तो बहुत अच्छा होता, जिसमें इंग्लिश को एकदम स्क्रैच से पढ़ लेते और आने वाले टाइम के अंदर इतना अच्छा पढ़ लेते कि उतना पढ़ के हम लोग 95, 96, 100 स्कोर कर पाते, तो बड़ा मज़ा आता। तो बच्चों मैं बता देती हूँ, मैं आपके लिए संकल्प इंग्लिश लेके आई हूँ, जिसमें आप मेरे साथ इंग्लिश पढ़ोगे और ये बैच सिर्फ इंग्लिश वाले बच्चों के लिए ही होगा। इस बैच के अंदर आपको इंग्लिश में एनसीईआरटी, आपका जो राइटिंग सेक्शन है, रीडिंग सेक्शन है, सब कवर कराया जाएगा। आपको मॉक पेपर्स, ई बुक्स सब कुछ प्रोवाइड किए जाएंगे और ये बैच 665 रुपीज़ का है, ठीक है। तो 665 रुपीज़ का है। अगर आप इस बैच को लेने में इंटरेस्टेड हैं सिर्फ इंग्लिश के लिए, तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक कीजिए और लिंक पे क्लिक करके SDC18।
ठीक है, लिंक पे क्लिक करेंगे, वहाँ पर कूपन कोड जो है ऑफर वाले ब्लॉक पे क्लिक करके S D C eighteen coupon code लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। जो सेल चल रही होती है उसमें मैक्सिमम डिस्काउंट इससे मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आप पूरा Science पढ़ना चाहते हैं इंग्लिश के साथ साथ, तो आप संकल्प बैच लीजिए जिसमें पांचों सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे। आपका इंग्लिश भी होगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, ये सब कराया जाएगा। और वो वाला बैच है नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का, ठीक है, ज़्यादा किफ़ायती बैच है वो, तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ का वो है। उसमें भी आप S D C eighteen code लगा सकते हैं, लिंक उसका भी नीचे मिल जाएगा और इस कोड को लगाकर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो आप वो ज़रूर कीजिए और मुझे बताइए आपका जो भी फीडबैक है मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, मैं ज़रूर आपकी मदद करूंगी। ये टाइम ऐसा है जहां पर हम लोगों को एक दूसरे की मदद करनी पड़ेगी और उसी से हम लोग आगे बढ़ेंगे। अच्छा, यहाँ पर नीलाश्री का एक क्वेश्चन है, ma'am what about adventure. Hi Nilashri, मैंने एडवेंचर ऑलरेडी अपलोड किया है, आप इस चैनल पे भी देख सकते हैं एडवेंचर आपको यहाँ पर मिल जाएगा वन शॉट में। वो मैंने तभी डाल दिया था जब मेरे पास में डीएम्स आ रहे थे आप लोगों के एग्जाम के, तो मैंने तभी डलवा दिया था। और जो एडवेंचर की लाइव क्लास ड्यू है वो अभी मैं थोड़ा ठीक नहीं चल रही थी, I mean I am not sure आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर रहे थे या नहीं, बट कुछ दिनों से मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही थी और मैं ज़्यादा क्लासेस नहीं ले रही थी, बट वहाँ पर वो जो लाइव क्लास है वो मैं ज़रूर लगाऊंगी। हो सकता है आज या कल में ही लगा दूँ, ताकि अगर आपको लाइव में पढ़ना है तो आप लाइव में भी पढ़ पाओ। ठीक है, ऑलरेडी अपलोडेड है वो आप देख सकते हो, और अगर आपने नहीं वो देखना है, अपने लाइव का इंतज़ार करना है, तो आज या कल वेट कीजिए, मैं शेड्यूल करके और आपको बताती हूँ। ओके, ऑल राइट बच्चों, thank you so much, thank you everyone, thank you for joining. सारे संकल्पियंस को, सारे बच्चे जो पेड बैच के बच्चे हैं उनको अब मैं आधे घंटे में मिलने वाली हूँ, बारह बजे मिलते हैं। आज हम करने वाले हैं कीपिंग क्वाइट, ठीक है। चलो आप भी ब्रेक ले लो, मैं भी ब्रेक ले लेती हूँ, and then we'll we'll meet. Ma'am how to message you personally on Telegram. देखो आप मुझे दो तरीके से रीच आउट कर सकते हैं। सबसे पहला मेरा मेल लिख लीजिए आप, ठीक है, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, ठीक है, Shipra dot Mishra at the rate Adda two four seven dot com ये मेल है।
अगर आपको कोई भी इंक्वायरी करनी है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम है, आप यहाँ लिखिए and I will revert to you. ये हंड्रेड परसेंट चीज़ है। टेलीग्राम पे अगर आप आ, मेरे को मैसेज करना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं at the rate educator underscore S D C पे। ये आपका टेलीग्राम है। टेलीग्राम पे आपको थोड़ा टाइम लगेगा, मतलब आ, मैं थोड़ा टाइम लेती हूँ रिवर्ट करने के लिए। मैं टेलीग्राम पे उतनी एक्टिव नहीं रहती हूँ क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस होते हैं। आप अगर आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा अर्जेंट है या कुछ भी ऐसा है जो तुरंत रिजॉल्व करवाना है, आप मेल कर दीजिए तो जल्द से जल्द उसको रिजॉल्व कर देंगे हम। मैम unseen passage का सोर्स बता दो फॉर प्रैक्टिस। देखो मैं आपको, मैं भी खुद खूब सारे क्वेश्चंस कराऊंगी, आप कोई बुक भी ले सकते हो, एडुकार्ट आपको बता सकती हूँ क्वेश्चन बैंक, या फिर कोई Sample Paper ही ले लो, अब तो क्वेश्चन बैंक लेने का मतलब नहीं है। और अगर आप संकल्प के बच्चे हो, संकल्प लेना चाहते हो तो वहाँ ई बुक्स मिल जाएंगी, वो एब्सोल्युटली फ्री है। नीलाश्री आई अपडेट दैट, मैं लिंक अपडेट करती हूँ वहाँ पे। मैंने आपके लिए नोट्स बनाकर भी तैयार रख रखे हैं, टेंथ इलेवन ट्वेल्थ तीनों के लिए, तो नोट्स बनाकर भी तैयार रख रखे हैं। आज एक बार चेक करना है मेरे को, आ, एक फॉर्मेट वगैरह चेक करना है, एंड then उसके बाद में I forward the notes also to you. अच्छा चलो बढ़िया है। All right then, I will see you, bye bye पुच्ची बच्चों, bye bye, take care, I will see you Sankalpians twelve o'clock, and don't forget to like, share and subscribe rest of you.